हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Doubtnut Learn and Fun पर। एंड इस लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं animal kingdom और उसका वन शॉट। सो काफ़ी अच्छे तरीके से हम लोग सारी चीज़ें कवर करेंगे और डिटेल्ड वन शॉट होगा, तो आपको ऐसा सोचने की जरूरत नहीं है कि क्या यहाँ पे सिर्फ बोर्ड्स लेवल का या नीट लेवल का है, ठीक है। तो it is boards plus NEET level, किसी भी स्टेट बोर्ड का बच्चा उसको देख सकता है। अगर वो सीबीएसई बोर्ड से बिलोंग नहीं करता तो भी उसके लेक्चर काम आएगा, ठीक है। सो, ज़्यादा लेट नहीं करते, शुरू करते हैं। थोड़ा सा लंबा होगा वन शॉट क्योंकि चैप्टर आपको पता है कि काफ़ी बड़ा है। चलो जी, सो, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले हमने काफ़ी अच्छा सा कोट लगा रखा है यहाँ पे, सो, इसको रीड कर लेते हैं। हो सकता है किसी को कुछ होता है ना कि परेशान हो, तो स्टार्टिंग में एक छोटा सा प्यारा सा हम कोट लेकर आते हैं। So in the end we all become stories. So वो होता है ना कि एट द एंड, लास्ट में सब कुछ जब खत्म हो जाता है, so we all become stories. So आप क्या चाहते हैं कि आपकी स्टोरी कैसी बने, अच्छी बने, बेकार बने, बोरिंग बने या कोई ना देखे, ठीक है। सो आपको उस हिसाब से अपनी लाइफ पे वर्क करना है। जितना भी अभी खराब हो गया हो गया। बहुत सारी मूवीज़ का क्या कहते हैं, स्टार्टिंग थोड़ी सी स्लो होती है एंड एंड में जाके क्लाइमैक्स बिल्ड होता है, है ना। सो अभी तक चीज़ें ठीक नहीं चल रही थी, कोई बात नहीं, थोड़े से एफर्ट मारो, थोड़े से हार्डवर्क करो and everything will be perfect, हो जाएगा सब ठीक। And create your good story, एक अच्छी स्टोरी क्रिएट करनी है जो कि बाद में होता है ना कि कहते हैं कि मरते टाइम फ्लैशबैक्स आते हैं। सो अगर फ्लैशबैक्स आएंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा कि यार पहले बहुत बुरी हालत थी, खुद को बहुत सुधार लिया, है ना। तो ये भी ज़रूरी है। बाकी <clears throat> शुरू करते हैं, पढ़ाई की भी ज़्यादा ज़रूरत है। चलिए जी, सो animal kingdom हम लोग शुरू कर रहे हैं एंड इस चैप्टर के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, एग्जाम में इसका वेटेज भी काफ़ी अच्छा खासा है। जो टर्म है, ठीक है, animal kingdom के अंदर हम बात करेंगे सबसे पहले टैक्सोनॉमी के बारे में। टैक्सोनॉमी क्या होता है कि टैक्सो मतलब बेसिकली क्या कहते हैं टैक्सन, ठीक है, नॉमी मतलब कह सकते हैं आप क्लासिफिकेशन। तो आप बेसिकली नेमिंग करते हैं, आइडेंटिफिकेशन करते हैं, क्लासिफिकेशन करते हैं टैक्सोनॉमी के अंदर। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन वाले वन शॉट के अंदर मैं इसको अच्छे तरीके से, सॉरी लिविंग वर्ल्ड वाले वन शॉट के अंदर मैं इसको अच्छे तरीके से समझा चुका हूँ। तो ये जो टर्म था taxonomy, it was given by Candolle. Father of zoology जो होते हैं हमारे कौन है, एरिस्टोटल है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये दो टर्म्स आपको यहाँ पे क्यों बताए हैं, क्योंकि इनके ऊपर, ठीक है, ये तो टर्म टैक्सोनॉमी, ये जो चीजें हैं इनके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, नीट में इसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए मैं आप लोगों को ये चीजें बता रहा हूं, ठीक है। सो इंपॉर्टेंट है। बाकी अब हम लोगों को करना क्या है, हम लोगों ने बोला था कि भाई देखो बात ऐसी है कि क्लासिफिकेशन पढ़ना है हम लोगों को, है ना। या हमारी कुछ किंगडम्स होती हैं, आप लोगों ने अभी तक अपने स्कूल में इतना जाना होगा या आपने प्रीवियस क्लासेस देखी होंगी या आप लोग पहले से पढ़े हैं तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कि यार देखो पांच किंगडम्स थी हमारी, ठीक है, कौन कौन सी थी, तो मोनेरा हो गया, फिर उसके बाद प्रोटिस्टा हो गया, ठीक है, हमारा फंगाई एंड प्लांटे और एनिमेलिया, प्लांटे और एनिमेलिया। अब हर एक चीज को क्लासिफाई करने का एक बेसिक फंडा होता है, बेसिक रीजन होता है। बहुत सारे बच्चों के दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि क्लासिफिकेशन हमें करना ही क्यों है, क्योंकि देखो कुछ चीजें होती हैं जो आप लोगों को स्कूल में नहीं बताई जाती हैं, थोड़ा डिटेल में इसके बारे में डिस्कशन करना जरूरी है और मुझे किसी बात की जल्दी है नहीं, है ना। क्लासिफिकेशन क्यों करना है, क्लासिफिकेशन किस लिए नेसेसरी है? अगर मैं एक सिंपल सा बेसिक सा टर्म बताऊं तो मेरे हिसाब से, ठीक है, आपको पता है कि एनिमल की बहुत सारी स्पीसीज जो हैं एग्जिस्ट करती हैं, मिलियंस ऑफ स्पीसीज मान सकते हैं एग्जिस्ट करती हैं एनिमल्स की। अब आप उन मिलियंस ऑफ स्पीसीज के हर एक के करेक्टर्स नहीं पढ़ सकते, लेकिन आप क्या कर सकते हैं, आप उनके बारे में कुछ बेसिक पांच छह प्रॉपर्टीज याद रख सकते हैं। कैसे याद रख सकते हैं? आप उन मिलियंस ऑफ स्पीसीज के ग्रुप्स बना दीजिए, उनको उन ग्रुप्स में प्लेस कर दीजिए, ठीक है, तो आपको कुछ पांच छह प्रॉपर्टीज या पांच छह कॉमन करेक्टर्स तो याद ही रहेंगे। हम लोग डाइवर्सिटी वाले चैप्टर के अंदर पढ़ते हैं, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के अंदर भी पढ़ते हैं कि हमारा एक हायरार्की होता है क्लासिफिकेशन का, that is kingdom, phylum, okay, kingdom, phylum, बहुत बढ़िया। उसके बाद kingdom, की pot clean, class, order, family, genus and species, ठीक है, एंड स्पीसीज। सो ये हम हायरार्की लेवल के अंदर कह सकते हो डिफरेंट टाइप ऑफ रैंक्स पढ़ते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब मान लीजिए कि जैसे हमारे पास एनिमल्स हैं, अब एनिमल ऐसा तो है नहीं कि सारे के सारे एक जैसे हैं, कुछ उड़ सकते हैं, कुछ पानी में रहते हैं, कुछ लैंड पे रहते हैं, उनके कुछ के पास ऐसी कैपेबिलिटी होती है कि जो लैंड और वाटर दोनों जगह रह सकते हैं, बिल्कुल रह सकते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आप लोगों को देना चाहूँगा। मैं जब भी क्लासिफिकेशन वगैरह जैसे चैप्टर्स पढ़ाता हूँ तो मैं हमेशा बच्चों को वैसे एग्जाम्पल देता हूँ। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए जैसे यहाँ पे आपके पास 100 स्टूडेंट्स के ग्रुप है, 100 स्टूडेंट्स का ग्रुप है, ठीक है। अब आपको ये पता लगाना है कि यार इस क्लास में, मतलब मैं इस क्लास के बच्चों का ना क्लासिफिकेशन करता हूँ, मान लेते हैं इस क्लास के बच्चों को ग्रुपिंग करता हूँ मैं, ठीक है। तो 100 में से मैंने कह दिया कि 40 स्टूडेंट्स जो थे दे वर इंटरेस्टेड इन किसमें, स्टडी, ठीक है। अच्छा, बाकी मैंने 60 बोल दिए कि ये जो थे ये स्पोर्ट्स में ज़्यादा इंटरेस्टेड थे, क्योंकि बच्चों को थोड़ा होता है कि खेलना वेलना पसंद होता है। मतलब हमारे टाइम पे तो ऐसा होता था कि हमारा गेम्स का पीरियड होता था तो काफ़ी हम लोग एक्साइटेड हो जाते थे। अब पता नहीं आजकल काफ़ी इंडोर गेम्स आ गई हैं, फ़ोन आ गया है, तो हो सकता है कि बाहर आपका खेलने वगैरह का मन ना करे, बट हमारे टाइम पे ऐसा होता था।
तो कोई बात नहीं, मेरा मन कर रहा है मैं दे देता हूँ। अब स्टडी के अंदर भी तीन चीजें हैं, तीन ग्रुप्स हम बना देते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिसको साइंस वगैरह पढ़ना पसंद होगा, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको कॉमर्स वगैरह पढ़ना पसंद होगा, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको आर्ट्स पढ़ना पसंद होगा। स्पोर्ट्स में हम दो कैटेगरी बना देते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको आउटडोर स्पोर्ट्स पसंद होंगे, यानी कि क्रिकेट वगैरह, ठीक है। कुछ होंगे जिनको इंडोर स्पोर्ट्स पसंद होंगे या इंडोर गेम्स पसंद होंगी, चेस वगैरह, ठीक है, बाकी सारी चीजें। अब साइंस के अंदर भी दो हमारे पास ऑप्शंस हैं, that is PCM and second option is PCB. अच्छा, एक और ऑप्शन होता है that is PCMB, MB. Outdoor games के अंदर भी हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, मैं अभी दो ही लेके चलता हूं। एक मैं ले लेता हूं क्रिकेट का और एक मैं ले लेता हूं फुटबॉल का। अब मैं एक बारी जरा यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है वो प्लेस कर देता हूं। जैसे हमने बोला कि भाई यहाँ पे कितने बच्चे हैं, 40 स्टूडेंट्स हैं, यहाँ पे 60 हैं। मान लेते हैं कि यार साइंस के लिए थोड़े ज़्यादा बच्चे होते हैं, ठीक है, उसको ज़्यादा रिकमेंडेशन मिलता है, तो 20 स्टूडेंट्स मैं यहाँ पे रख देता हूँ, 10 और 10 मैं यहाँ पे रख देता हूँ। अच्छा, अब होता क्या है कि जैसे पीसीएम और पीसीबी को ज़्यादा बच्चे प्रेफर करते हैं, पीसीएमबी लेने वाले बच्चे कम होते हैं। सो हम यहाँ पे कर देते हैं कितने, एट एट सिक्सटीन कर दें, हाँ 8 कर देते हैं, 8 कर देते हैं, यहाँ पे 4 कर देते हैं। ज़रूरी नहीं है आप लोगों को इक्वली डिवाइड करना है, मैंने अपनी समझ, समझाने के लिए मैंने ईजिली इसको ऐसे लिखा है ताकि वैसे हो जाए। आप यहाँ पे 7 लिख सकते हो, यहाँ पे 9 लिख सकते हो, यहाँ पे 4 लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। स्पोर्ट्स की अगर बात करें तो आउटडोर गेम्स जो होते हैं उसके लिए ज़्यादा बच्चे थोड़े ऐसे एक्साइटेड होते हैं, इंडोर्स के लिए थोड़ा सा कम होते हैं, तो 40-20 कर दिया मैंने। क्रिकेट ज़्यादा बच्चे खेलना पसंद करते थे, फुटबॉल कम, तो 30 और 10 कर दिया मैंने, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हुआ क्या, मान लो हमसे हमारी क्लास में कोई आया, ठीक है, उसने बोला कि यार आ, कौन से बच्चे हैं, किसी को पता करना है कि यार किसने बोला कि फुटबॉल कौन कौन बच्चा खेलता है। तो अब उसके पास दो ऑप्शन थे, दो ऑप्शन थे, वो क्या थे कि एक तो वो हर एक बच्चे से 100 बच्चों से पूछे कि तुम्हें फुटबॉल पसंद है नहीं है, फुटबॉल पसंद है नहीं है, फुटबॉल पसंद है या नहीं है, ठीक है। अब उसके बाद भी फिर वो क्या पूछेगा कि स्पोर्ट्स में अगर आपको खेलना पसंद है तो क्या आपको आउटडोर गेम्स इंडोर गेम पसंद है या क्रिकेट या फुटबॉल पसंद है। तो ऐसे करने में टाइम लगेगा। अब उसके पास क्या एक पूरा का पूरा क्लासिफिकेशन है, वो क्लास में जाएगा, उसको ये पता है कि यार इस क्लास के 10 बच्चे हैं, ठीक है, ये 10 बच्चे हैं जिनको फुटबॉल खेलना पसंद है। तो क्लासिफिकेशन जो होता है चीज़ों का, कह सकते हो स्टडी या चीज़ों का सिलेक्शन जो है काफ़ी ईजी कर देता है। उसी तरीके से मान लो स्कूल में किसी का ओलंपियाड है, ठीक है, हम मान लेते हैं कि पीसीएमबी का ओलंपियाड है, जिसमें चारों सब्जेक्ट्स आ रहे हैं। तो अब वो जो टीचर है वो हर बच्चे से पूछता कि भाई मतलब या सौ बच्चे हैं, सबसे पूछता कि किसका इंटरेस्ट है मैथ्स में, बायो में या बाकी सारी चीज़ों में, या ये पूछता किसको साइंस कॉमर्स आर्ट्स क्या पसंद है। तो अब उसको पता है लेकिन कि ये चार बच्चे हैं एंड इनको पीसीएमबी में इंटरेस्ट है, तो वो सीधे चार बच्चों के पास जाएगा, उनसे पता कर लेगा कि भाई आपको ओलंपियाड में पार्टिसिपेट करना है नहीं करना है। क्लासिफिकेशन जो होता है चीज़ों का आइडेंटिफिकेशन काफ़ी ईजी कर देता है, चीज़ों की स्टडी को काफ़ी ईजी कर देता है। उसी तरीके से हमारे animal kingdom को भी क्लासीफाई किया गया है डिफरेंट फाइलम्स में, डिफरेंट ग्रुप्स में। अलग अलग पर्पस थे, अलग अलग रीजन थे क्लासिफिकेशन करने के, क्या रीजन थे क्या नहीं थे, ठीक है, वो भी हम देखेंगे। बट सबसे पहले अब यहाँ पे आते हैं आगे की तरफ। ये देखो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन यहाँ से शुरू हो रहा है। तो आप लोगों को I guess ये भी पता होगा कि हमारा सबसे पहले क्लासिफिकेशन जो था I guess Aristotle ने ही दिया था, एनीमिया, एनीमिया और, और इनेमिया, ठीक है, कि कौन सा एनिमल है जिसके अंदर रेड ब्लड है, किसके अंदर रेड ब्लड नहीं है, वो एग्जाम में इतना पूछा नहीं जाता है। एंड बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन वाले चैप्टर में उसको हम कवर कर लेंगे, बात की बात है वो, ये इंपॉर्टेंट है, पहले उसके ऊपर बात करते हैं। यहाँ से आपका मेन चैप्टर शुरू हो रहा है एंड यहीं से सारी की सारी कहानी है जो इंपॉर्टेंट है। अभी तक जो भी हम लोगों ने देखा था वो बेसिक इंट्रोडक्शन था, बस मैं एक बार रिवाइज करवाना चाह रहा था कि किस तरीके से क्लासिफिकेशन होता है, आप लोगों को थोड़ा आइडिया या क्यों होता है उसको थोड़ा आइडिया लग जाए। टू मेक थिंग्स ईजी या to help in classification, sorry classification से क्या होता है, टू इट हेल्प्स क्या कहते हैं to study the organisms easily. हम लोगों को सबको पढ़ने की जरूरत नहीं है, हम लोगों को उनके बेसिक प्रॉपर्टीज के बारे में पता लग जाता है विद हेल्प ऑफ क्लासिफिकेशन। और ये आप आगे भी देखेंगे जब हम धीरे धीरे चैप्टर में आगे जाएंगे। चलो जी, अब कुछ क्लासिफिकेशन के बेसिस थे। जब animal kingdom को क्लासिफाई किया जा रहा था तो कुछ बेसिस थे कि हाँ यार इस इस बेसिस पे हम animal kingdom को क्लासिफाई करेंगे। First point is level of organisation, next is symmetry, third is germinal layer, fourth is coelom, fifth is metamerism, फिर नोटोकॉर्ड। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट का हम लोग इतना यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं देखेंगे, बट उसको भी लिया जाता है। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट किस तरीके से देखा जाता है कि डेवलपमेंट डायरेक्ट है, इनडायरेक्ट है, ओके, एंड बॉडी प्लान। अब इन सारी चीजों को मैं आप लोगों को एक एक करके अच्छे तरीके से समझाऊंगा एंड उसके बाद फिर हम अपने पहले फाइलम के ऊपर चलेंगे। एंड अगर आप लोगों ने इस सारे चीजों को, सारे पॉइंट्स को अच्छे तरीके से सुन लिया, इट विल टेक अपना एक घंटा, एक आवर लगेगा। अगर आप लोगों ने इन सारे पॉइंट्स को अच्छे तरीके से समझ लिया तो आपके लिए आने वाला चैप्टर काफी आसान हो जाएगा, बहुत ज्यादा, क्योंकि सही पे सारे के सारे एग्जाम्पल्स मैं दे दूंगा एंड वो सारे एग्जाम्पल्स आप लोगों के सामने आगे आएंगे। शुरू करते हैं। सबसे पहले level of organisation. Level of organisation से क्या मतलब हमारा कि भाई सब जो ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर आप लोगों को क्या कंडीशन देखने को मिल रही है। जैसे कि अगर आप ये वाला चार्ट देखेंगे तो हमारे बेसिकली चार लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होते हैं। सेल हो गया, टिश्यू हो गया, ऑर्गन हो गया, ऑर्गन सिस्टम हो गया। उसके बाद तो ऑर्गेनिज्म बन ही जाता है, तो उसको हम कंसिडर करते नहीं है, क्योंकि अगर किसी के अंदर organ system level of organisation है तो वो अपना ऑर्गेनिज्म बनाई देगा।
उसी तरीके से हमारे डिफरेंट कैटेगरीज यहाँ पे देखने को मिलती है। सबसे पहले यहाँ पे क्या बोला गया, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, cells are arranged as loose cell aggregates with some division of labour. तो यहाँ पे बॉडी के अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या है, सेल्स हैं, और उन सेल्स के पास अलग-अलग काम देखने को मिलता है। सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हम लोगों को देखने को मिलता है किसके अंदर, पॉरीफेरास के अंदर। किसमें, पॉरीफेरा। अभी आप सोच रहे होंगे कि भैया पॉरीफेरा क्या है, अभी धीरे-धीरे पता लगता रहेगा। एक फाइलम है, किंगडम एनिमेलिया, उसके बाद कौन सा आता है हमारा रैंक, फाइलम आता है, तो एक फाइलम है। तो पॉरीफेरा क्या है, एक फाइलम है, ठीक है। अब सेल्स कंबाइन करते हैं तो दे फॉर्म टिश्यू। तो उसके बाद हमें क्या देखने को मिलता है, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनकी बॉडी के अंदर आपको टिश्यूज डेवलप हुए दिख रहे हैं। देखो जैसे हम प्लांट किंगडम पढ़ते हैं कि हमारा सबसे पहले एल्गे था, उसके बाद फिर हमारा क्या आया, क्या कहते हैं अपना ब्रायोफाइटा आया, ठीक है। तो एल्गे के पास थायराइड बॉडी थी, ब्रायोफाइटा के पास थोड़ा सा वेल डेवलप्ड स्ट्रक्चर आया, टेरिडोफाइटा के पास थोड़े वैस्कुलर टिश्यूज आए, और जिम्नोस्पर्म के पास वेल डेवलप्ड वैस्कुलर टिश्यूज आ गए, एंजियोस्पर्म के पास वैस्कुलर टिश्यू वगैरह सब कुछ था, उसके पास क्या कहते हैं फ्लावर भी आ गया। तो हमने क्या देखा, ओवर द पीरियड एवोल्यूशन हुआ है। उसी तरीके से हम अपने animal kingdom के अंदर भी देखेंगे कि ओवर द पीरियड क्या होता रहेगा, आप लोगों को कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती हुई दिखाई देगी। सो यहाँ पे क्या है, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कौन शो करता है, पॉरीफेरा शो करता है। नेक्स्ट हमारा क्या है, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। यहाँ पे हमारे जो सेल्स होते हैं परफॉर्मिंग द सिमिलर फंक्शन, ये अरेंज करते हैं किसमें, टिश्यूज में। एग्जाम्पल नाइडेरियंस एंड टीनोफोरा। तो टीनोफोरा के अंदर और नाइडेरियन के अंदर हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है। नाइडेरियंस के अंदर और टीनोफोरस के अंदर we see tissue level of organisation. Okay जी, बात क्लियर है, ठीक है। टिश्यू जब कंबाइन करते हैं तो क्या बनता है, ऑर्गन बनता है। तो ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन किसके अंदर, organ level of organisation. In Platyhelminthes tissues are group together to form organs. इन सारे फाइलम्स के नाम आगे भी आएंगे, ये एक एग्जांपल्स मैंने दिए हैं, अभी इनके नाम आगे भी आएंगे। अभी के लिए आप यहाँ पे क्या याद रखोगे कि सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है फाइलम पॉरीफेरा के अंदर। टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हम लोगों को देखने को मिलता है नाइडेरियंस और टीनोफोरा के अंदर। ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है हम लोगों को प्लेटीहेलमिन्थीस के अंदर। And last is organ system, जहां पे ऑर्गन्स कंबाइन करते हैं and they form an organ system. ये शुरू होता है हमारा कहां से, एस्केलमिन्थीस से लेकर के कॉर्डेट्स तक, ठीक है, एस्केलमिन्थीस से लेकर के कॉर्डेट्स तक। बहुत बढ़िया। तो ये पहला बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन था, जहां पे आप लोगों ने क्लासिफिकेशन किया है on the basis of what, on the basis of level of body organisation, ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है, सिमेट्री। तो सिमेट्री के बेसिस पे भी हम लोगों ने क्लासिफिकेशन किया है। अब जैसे आप लोग पहला केस देख रहे हो, सिमेट्री होता क्या है, कि बॉडी जो है उसकी शेप कैसी है, क्या वो इक्वल हाफ में डिवाइड हो सकती है, नहीं हो सकती है, अगर हो रही है तो कितने एक्सेस से हो सकती है, that all comes under symmetry. अब इसको मैं एग्जांपल से समझाऊँगा, ज़्यादा इसके अंदर वो नहीं करूँगा मैं। अगर आप पहला केस देखोगे या पहली क्या कहते हैं कंडीशन देखोगे, इस केस में, एक मिनट रुकिए मेरे को थोड़ा सा, हाँ जी बहुत बढ़िया। अगर आप इस केस को देखोगे, यहाँ से इसको ऐसे डिवाइड करते हो अगर आप, ठीक है, इसको थोड़ा मैं इधर कर दूँ, हाँ, यहाँ से अगर आप इसको ऐसे डिवाइड कर रहे हो तो क्या ये इक्वल हाफ में डिवाइड हो रहा है? बताओ जी, रेड से कर दूँ, रेड सही विजिबल है, ब्लैक से ही कर देते हैं, एंड इसको थोड़ा सा हम चलो ऐसे ही रहने देते हैं। यहाँ से इक्वल हाफ में डिवाइड हो रहा है, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे भैया नहीं इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं हो रहा है, तो ये कैसा हो जाएगा हमारा, एसिमेट्रिक हो जाएगा, ठीक है। अगर वहीं पे आप यहाँ पे आते हो इस केस में, सो इस केस में अगर आप ऑर्गेनिज्म को देखते हो इस वाले को, तो अगर आप यहाँ से कट कर रहे हो तो यहाँ पे एक्सिस बना हुआ है, इसलिए मैंने ड्रॉ नहीं करा है। यहाँ पे एक्सिस बना हुआ है, यहाँ से इक्वल हाफ में डिवाइड होगा, यहाँ से भी अगर कट करोगे तो भी इक्वल हाफ में डिवाइड होगा। अच्छा जी, अब मैं यहाँ से एक बारी रुको एक मिनट, इसको कॉपी करके, ठीक है, मैं इधर ले आता हूँ। अगर मैं इसको इस एक्सिस से कट करूँगा तो भी ये इक्वल हाफ में डिवाइड होगा। क्यों भाई साहब, होगा नहीं होगा? बिल्कुल होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लास्ट वाले केस पे अगर आप आएँगे तो लास्ट वाले केस में आप लोगों को इंसेक्ट दिख रहा है जिसमें से, जिसमें सेंटर से एक एक्सिस पास हो रही है, ठीक है। इसको चलो फिर भी मैं यहाँ पे लगा देता हूँ सेंटर पे, तो यहाँ से एक एक्सिस पास हो रही है, तो इस एक्सिस के थ्रू वो इक्वल हाफ्स में डिवाइड हो रहा है। अगर मैं इस एक्सिस को हल्का सा भी रोटेट करूँ, ठीक है, मैंने ऐसे रख दिया इस एक्सिस को, क्या ये इक्वल हाफ में डिवाइड हो रहा है? नहीं हो रहा। ये ऑर्गेनिज्म इस एक्सिस के थ्रू इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं हो रहा है, सिर्फ एक एक्सिस के थ्रू इक्वल हाफ में डिवाइड हो रहा है। तो एसिमेट्रिकल ऑर्गेनिजम्स कौन से होते हैं? जो इक्वल हाफ्स में, जो इक्वल हाफ्स में डिवाइड नहीं हो सकते हैं, डिवाइड नहीं हो सकते हैं, ठीक है, from any axis, from any axis, any axis. Example यहाँ पे नीचे मेंशन्ड है, दैट इज अगेन पॉरीफेरा। तो इसको थोड़ा सा इरेज कर देते हैं यहाँ पे हम लोग, बस काम होगो। ये पॉरीफेरा यहाँ पे हमारा एग्जाम्पल है, ठीक है। रेडियल सिमेट्री के केस में क्या होता है? रेडियल सिमेट्री वो कंडीशन है जहाँ पे ऑर्गेनिज्म जो होता है इसको आप इक्वल हाफ में क्या कर सकते हैं, इक्वल हाफ्स में डिवाइड कर सकते हैं, From any axis divide कर सकते हैं, फ्रॉम एनी एक्सिस, किसी भी एक्सिस से आप इसको इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हो। क्या बात है, बहुत बढ़िया, ओहो हो मजा आ गया। एग्जाम्पल के तौर पे नाइडेरिया हमारा शो करता है रेडियल सिमेट्री, और ऐसा नहीं कि सिर्फ नाइडेरिया ही रेडियल सिमेट्री शो करता है, और भी एग्जाम्पल्स हैं, यहाँ पे एक एक एग्जाम्पल दिए गए हैं। टीनोफोरा जो होता है, टीनोफोरा वो भी शो करता है क्या, रेडियल सिमेट्री। लास्ट केस अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पे इक्वल हाफ में डिवीजन हो रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इक्वल हाफ में डिवीजन हो रहा है, मान लेते हैं बात, क्यों ना माने। यहाँ पे इक्वल हाफ्स में बॉडी जो है वो डिवाइड हो रही है, बिल्कुल हो रही है, लेकिन सिर्फ एक एक्सिस के through, through only one axis, ठीक है, एक एक्सिस के थ्रू। आप यहां पे किसी भी एक्सिस से डिवाइड करेंगे तो इक्वल हाफ में होगा, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं more than one axis, more than one axis, ठीक है, बहुत बढ़िया, मोर देन वन एक्सिस। तो ये हमारा सिमेट्री हो गया। पहला क्या था, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, दूसरा हमारा क्या था, सिमेट्री। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में क्या देखा, सेलुलर, टिश्यू एंड उसके बाद ऑर्गन और उसके बाद ऑर्गन सिस्टम। सिमेट्री में क्या देखा, asymmetrical, radially symmetrical and bilateral symmetry. आप लोग सोच रहे होंगे कि भैया इसके नोट्स कहाँ मिलेंगे, तो Telegram क्या कहते हैं पे हमारा डिस्क्रिप्शन का लिंक हम डाल देंगे Telegram चैनल का। जब क्लास फिनिश होगी, जब आपके क्लास खत्म होगी तो आप उस Telegram चैनल पे जा करके, ठीक है, ये pdf को ले सकते हो। Telegram चैनल का लिंक हम डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा केस जो था या बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन जो है, दैट इज जर्मिनल लेयर्स। अब जर्मिनल लेयर्स क्या होती है, वैसे तो देखो अभी आप क्लास इलेवेंथ में हो, मैं क्लास क्या कहते हैं ट्वेल्थ के बच्चों को पढ़ाता हूँ कि जब एक एम्ब्रियो डेवलपमेंट हो रहा होता है तो किस तरीके से जर्मिनल लेयर्स बनती है, तो उसको आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। भगवान की दया से अगर हम साथ में रहे, ठीक है, अगर आपको हमसे ज़्यादा ही प्यार हो गया तो हम ट्वेल्थ क्लास भी साथ में पढ़ेंगे। सो जर्मिनल लेयर्स क्या होती हैं, एक तरीके से समझ लीजिए, ये जर्म लेयर्स भी आप इसको कह सकते हैं। तीन त-, तीन होती हैं, ectoderm, mesoderm, endoderm, depending upon organism. कुछ कुछ में दो भी होती है, कुछ कुछ में एब्सेंट भी होती है। तो ये जर्मिनल लेयर्स जो होती हैं बॉडी के ऑर्गन्स वगैरह सारे के सारे पार्ट्स जो होते हैं वो यही जर्मिनल लेयर्स बनाती हैं, ठीक है। नाउ कौन कौन सी होती हैं, ये होती है एक्टोडर्म, ओके, और एंडोडर्म, या पहले बीच में लिखता हूं मीजोडर्म, एंड सबसे अंदर की तरफ होती है एंडोडर्म, एंडोडर्म, ठीक है, ये तीन हम लोगों को लेयर्स देखने को मिलती हैं, एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म। एक प्रोसेस होता है एम्ब्रियो डेवलपमेंट के दौरान जिसको हम कहते हैं ग्रास्टुलेशन, क्योंकि मेरे को पता है कि मेरे लेक्चर्स के ऊपर बहुत सारे लोगों की नज़र रहती है, एंड स्पेसिफिकली उन लोगों की जिनको गलतियां निकालने का थोड़ा शौक है, तो इसलिए मैं बीच बीच में बता देता हूँ कि उनको लगे ना कि बस ऐसे ही पढ़ा रहा है फालतू में, है ना, तो थोड़ा बहुत ध्यान रखना पड़ता है। चलो बात की बातें हैं वो। सो एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म, ये तीन जर्म लेयर्स होती हैं हमारी। इन्हीं तीन जर्म लेयर्स से मिलकर के ऑर्गेनिज्म बनता है, या इन्हीं तीन जर्म लेयर्स की हेल्प से हम कह सकते हैं ऑर्गेनिजम्स के डिफरेंट पार्ट्स बनते हैं, बॉडी पार्ट्स बनते हैं। अब होता क्या है कि कुछ कुछ ऑर्गेनिज्म के अंदर ये तीनों जर्म लेयर्स प्रेजेंट नहीं होती हैं और कुछ कुछ के अंदर इनमें से एक नहीं होती है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे जर्म लेयर की बात हो रही है, लेयर कैसे बनेगी? जाहिर सी बात है टिश्यू से बनेगी। तो जो organism cellular level of organisation show कर रहे हैं, देखो हर एक चीज का ना लॉजिक होता है। जर्मिनल लेयर्स, लेयर्स हैं, सेल की लेयर्स हैं, तो बेसिकली वो क्या हो गया, टिश्यू हो गया। तो जो organism cellular level of organisation show कर रहा है उसके अंदर हम लोगों को हाँ नहीं मिलेगा, ठीक है, उसके अंदर हम लोगों को जर्मिनल लेयर देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर मैं सिंपली बात बोलूं, जो पॉरीफेरस थे, पॉरीफेरा, हम लोगों ने बोला कि पॉरीफेरा जो है ये शो करते हैं cellular level of organisation, cellular level of organisation, ठीक है, ये हम लोगों का क्या है, पॉरीफेरा का काम है, ओ सॉरी पॉरीफेरा का ऑर्गेनाइजेशन है। तो अगर वहां पे सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है या सेल एग्रीगेट कंडीशन है, तो क्या उसके अंदर जर्म लेयर्स देखने को मिलेगी? जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने कि नहीं देखने को मिलेगी, क्योंकि अभी मैंने बोला, ठीक है, तो इसके अंदर कोई भी जर्म लेयर नहीं होती है, जर्म लेयर्स नहीं होती हैं, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे भाई फिर वो बनता है कैसे, सेल का बनता है, सेल इकट्ठे हो रखे हैं, उसने एक शेप ले रखी है, सेल से बन गया है वो, ठीक है। बाकी अब जिनके अंदर टिश्यूज बनते हैं, अब उसमें दो कंडीशन देखने को मिलती है। जब उस बॉडी के, जिस ऑर्गेनिज्म के अंदर टिश्यूज वगैरह देखने को मिलते हैं, उसमें दो कंडीशंस देखने को मिलती है हम लोगों को, ठीक है। एक कंडीशन होती है हमारी, फर्स्ट is diploblastic, diploblastic. देखो जितने प्यार से इस लेक्चर को देखोगे ना उतने ही अच्छे तरीके से समझ में आएगा, अगर हड़बड़ी में देखोगे तो काम खराब हो जाएगा। Diploblastic and triploblastic, triploblastic, diploblastic and triploblastic. Diploblastic वो कंडीशन होती है जिन ऑर्गेनिज्म के अंदर हम लोगों को दो जर्म लेयर्स देखने को मिलती हैं, एक्टोडर्म और एंडोडर्म। मैंने आपसे क्या कहा था, तीन जर्म लेयर्स होती हैं, एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म, ठीक है। लेकिन जिन ऑर्गेनिजम्स के अंदर दो जर्म लेयर्स होती है उसको हम क्या कहते हैं, डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिजम्स कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमारे जो नाइडेरिया होता है, नाइडेरिया जिसको हम सीलेंट्रेट्स भी कहते हैं, अगर इसके बारे में आगे पढ़ेंगे, एंड टीनोफोरा, वहाँ पे हम लोगों को क्या कंडीशन देखने को मिलती है? वहाँ पे हम लोगों को डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन देखने को मिलती है। वहीं पे अगर आप बगल वाला केस देखोगे तो यहाँ पे आप लोगों को एक्टोडर्म देखने को मिल रही है, अंदर एंडोडर्म प्रेजेंट है ही, और उसके बीच में आप लोगों को मीजोडर्म भी देखने को मिल रही है। दिख रहा है, कुछ गलत तो नहीं बोल रहा? सो, इस कंडीशन में आप लोगों को तीन जर्म लेयर्स देखने को मिल रही है, इसलिए इसको क्या बोला गया? ट्रिप्लोब्लास्टिक। किसमें? प्लेटीहेलमिन्थीस के बाद, या ये कंडीशन प्लेटीहेलमिन्थीस से शुरू हो जाती है और हर ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलती है। प्लेटीहेलमिन्थीस से हर ऑर्गेनिज्म में ये कंडीशन देखने को मिलती है। अभी आप लोग थोड़ा एग्जाम्पल्स के ऊपर फोकस करो, बाकी ये क्या है, प्लेटीहेलमिन्थीस के बाद क्या आता है क्या नहीं आता है, वो आपको धीरे-धीरे जैसे हम चैप्टर में आगे चलेंगे पता लगता रहेगा। ठीक है, अब एक छोटी सी बात मेरे को बतानी है, जिन ऑर्गेनिज्म के अंदर डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन होती है या दो जर्म लेयर्स होती हैं, वहाँ पे एक्टोडर्म के बीच में और एंडोडर्म के बीच में आप देख रहे हैं यहाँ पे एक थोड़ा सा जेलेटिनस सा पोर्शन होता है, जेली लाइक पोर्शन होता है या फ्लूइड भी आप कह सकते हैं प्रेजेंट होता है, उसको हम कहते हैं मीजोग्लिया। अब इसका भी क्वेश्चन जो है एग्जाम में आप लोगों से एक बार पूछा जा चुका है, मतलब आप लोगों से नहीं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में या मॉडल्स वगैरह में क्वेश्चंस ऐसे देते रहते हैं कि एक्टोडर्म के बीच में और एंडोडर्म के बीच में कौन सा क्या कहते हैं सब्सटेंस प्रेजेंट होता है, सो मीजोग्लिया। या ये पूछ लेते हैं कि मीजोग्लिया किसमें प्रेजेंट होता है, सो नाइडेरिया के अंदर और टीनोफोरा के अंदर मीजोग्लिया देखने को मिलता है। ओके, नाउ नेक्स्ट हमारा क्या कहते हैं बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन है, दैट इज सीलोम। सीलोम क्या होता है? Coelom is basically space, space between body wall and gut wall. इसको भी अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। सीलोम क्या है? It is space between body wall and gut, और वी कैन से गट हमारा क्या होता है, एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है, वॉल, या आप इसको ऐसे कह सकते हैं space between ectoderm and endoderm. तो space between ectoderm and endoderm. अब आपको जो डेफिनेशन आसान लगे आप उस डेफिनेशन से इस चीज को समझ सकते हैं, बट पहले मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बता दूँ। इसको ऐसे समझिए, देखो सिंपल सा ऐसा समझो, आप अपनी हाथ वगैरह, मतलब आप एक रूम में हो, बेड के ऊपर लेटे हो, आप अपने हाथ मूव कर पा रहे हो, क्यों मूव कर पा रहे हो? क्योंकि आपके आसपास स्पेस है। लॉजिकल बात है ना, देयर इज अ स्पेस।
ओपन स्पेस है तो आप अपने हाथ मूव कर सकते हो, ऊपर ले जा सकते हो, उस वाले हाथ को ऊपर लेके जा सकते हो। इसको ज़्यादा ऊपर लेके नहीं जाऊंगा क्योंकि बहुत दर्द हो रहा है मेरे हाथ में, मसल स्पैज्म हो रखा है बहुत टाइम से, ठीक है। अपनी बॉडी जो है मूव कर सकते हो, क्यों? क्योंकि स्पेस है। अब मान लो उसी रूम के अंदर आप बेड पे लेटे हो और मैंने उसी रूम के अंदर ढेर सारी क्या कर दी, ढेर सारी कॉटन भर दी, क्योंकि अगर बाकी चीज़ें फिल करूंगा तो चोट लग सकती है। मैं बोलूँगा कोई सॉलिड सब्सटेंस फिल कर दिया, ईंटें रख दी मैंने तो चोट लग सकती है। मैंने कॉटन फिल कर दी बहुत सारी, और कॉटन ऐसे फिल करी कि हर एक कोने के अंदर वो पहुंच चुकी है और आपको भी पूरा कॉटन ने कवर कर लिया है, पूरा पूरा एकदम, मतलब इतने टाइट की कवर कर लिया मैंने, इतना थिक कॉटन भरा है कि आप उंगली को अपनी, मतलब बेड पे लेटे हुए हैं और अपनी उंगली को ऐसे भी ऊपर भी नहीं कर सकते हो, इतनी ज्यादा मैंने कॉटन फिल करी हुई है। समझना, मैंने दो एग्जाम्पल्स दिए हैं। एक एग्जाम्पल, आप अपने रूम में बेड के ऊपर लेटे हो, खाली है सब कुछ, पूरा रूम खाली है, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा एग्जाम्पल, अपने रूम में लेटे हो बेड के ऊपर और मैंने उस रूम के अंदर बहुत सारी कॉटन फिल कर दी। तो आप फर्स्ट वाले केस में अपने आप को मूव कर सकते हैं, सेकंड वाले केस में अपने आप को मूव नहीं कर सकते, क्योंकि उसके अंदर क्या भरा हुआ है, उसके अंदर बहुत सारा कॉटन भरा हुआ है, या कह सकते हैं there is no space between you and the wall of room. Logical लग रहा है। अब इस सेम चीज को, सेम कॉन्सेप्ट को अप्लाई करो अपनी बॉडी के ऊपर। मान लेते हैं कि अगर हमारी बॉडी के अंदर जैसे स्पेस नहीं होता, आपका हार्ट जो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर रहा है, क्या वो कर पाता? अगर मैं इसको हर तरीक हर तरफ से क्या कहते हैं कवर कर देता बाय टिश्यू, तो क्या वो कर पाता? नहीं कर पाता। आपके ईसोफेगस के अंदर या स्टमक के अंदर जो मूवमेंट्स होती हैं, ईसोफेगस में पेरिस्टालिसिस होता है, इंटेस्टाइन के अंदर पेरिस्टालिसिस होता है, स्टमक के अंदर चर्निंग मूवमेंट्स होती हैं, तो वो सारी मूवमेंट्स होने के लिए क्या चाहिए? स्पेस चाहिए। लंग्स को मूव करने के लिए क्या चाहिए? स्पेस चाहिए। So there should be some space inside body ताकि हमारे ऑर्गन्स इजीली मूव कर सके, ठीक है, और फंक्शन कर सकें। अब ये कॉन्सेप्ट उनमें तो ठीक है जहां पे ऑर्गन प्रेजेंट नहीं है, जैसे प्लेटीहेलमिन्थीस जो है वो शो करता है ऑर्गन लेवल ऑफ, इसमें एक ही ऑर्गन है, ठीक है, तो अगर वहां पे हो ना हो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन कहीं ना कहीं अगर जहां पे ऑर्गन सिस्टम वगैरह देखने को मिल रहा है, अगर उनमें ये कंडीशन हो जाएगी थोड़ा प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि ऑर्गन्स ढंग से फंक्शन नहीं कर पाएंगे। So for proper functioning of body, हमारी body, for proper functioning of organs sorry, हमारी बॉडी के अंदर एक स्पेस होता है जहां पे वो फ्रीली मूव कर सकें। अब वो स्पेस फिल्ड है बाय फ्लूइड या कुछ भी चीजें, that is another case, but एक स्पेस होता है ताकि ऑर्गन्स मूव कर सके, है ना। तो इसी तरीके से यहाँ पे क्या बोला गया, space between body wall and gut wall, या आप स्पेस कह लो और आप कह लो कैविटी कह लो, बात एक ही है, ठीक है। बट ये कैविटी क्यों होती है वो रीजन समझाना जरूरी था। सो अब I guess आप समझ पा रहे हैं कि वो रीजन क्या है, ताकि इंटरनल ऑर्गन्स जो है हमारे वो फ्रीली क्या कर सके, फंक्शन कर सके, मूव कर सके, उनको कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करना है वो कर सके। अगर वो नहीं होगा ऐसा तो दिक्कत आ जाएगी। जैसे ये हमारा केस आप जो देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को बाहर की तरफ एक्टोडर्म दिख रहा है, मैं यहाँ पे लिख देता हूं this is एक्टोडर्म, बीच में आप लोगों को दिख रहा है मीजोडर्म, एंड सबसे अंदर की तरफ यहाँ पे आपको दिख रहा है क्या, एंडोडर्म। ठीक है, ये हमारा ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन है। अच्छा, सीलोम की बात हम उसी में करेंगे जहां पे ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन है, क्योंकि डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन में तो वैसे भी मीजोग्लिया होता ही है, एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में स्पेस होता ही है, वहां पे तो मीजोडर्म होता ही नहीं है। तो सीलोम की बात उसी में करेंगे हम जहां पे हमारा क्या है, ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन है। सो, अगर आप इस केस में देखोगे, इन के, दिस केस ये हमारा ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन है, यहाँ पे आप लोगों को स्पेस बिल्कुल भी नहीं दिख रहा। ऐसी कंडीशन को हम कहते हैं ए सीलोमेट कंडीशन। ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलती है किसमें, प्लेटीहेलमिन्थीज में। अब वहां पे दिक्कत भी नहीं है क्योंकि प्लेटीहेलमिन्थीज में इतने कुछ खास ऑर्गन्स नहीं होते हैं, लेकिन अगर ये कंडीशन हमारी बॉडी के अंदर देखने को मिलेगी तो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि हमारी बॉडी के ऑर्गन्स फिर उस तरीके से मूव नहीं कर पाएंगे, है ना। सो ए सिलोमेट कंडीशन जो है जहां पे there is no space between ectoderm and mesoderm, ठीक है, या आप इसको सिंपली कह सकते हैं देयर इज नो कैविटी, ठीक है, तो आप नो कैविटी लिख दीजिए या आप इसको दूसरे तरीके से लिख सकते हैं no space between ectoderm and mesoderm. बहुत बढ़िया, चलिए जी आगे चलते हैं। अब हम आपको एसिलोमेट कंडीशन समझ में आ गई, किसमें होती है, प्लेटीहेलमिन्थीज में होती है। और वहां पे होने ना होने से कोई पॉइंट नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वहां पे ऐसे ऑर्गन्स कुछ खास वेल डेवलप नहीं है, तो इतना कुछ खास वहां पे मूवमेंट देखने को मिलता नहीं ऑर्गन्स के अंदर। नेक्स्ट हमारा केस अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको बाहर की जो लेयर है दिस इज एक्टोडर्म, ये वाली अंदर वाली लेयर है दिस इज एंडोडर्म, इन दोनों के बीच में स्पेस दिख रहा है, बढ़िया। और आपको जो यहाँ पे छोटे-छोटे पैचेस दिख रहे हैं this is of mesoderm, this is of mesoderm, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे तो बॉडी कैविटी है, बिल्कुल सही बात है, अच्छी बात है। लेकिन उससे पहले एक और केस हम देखेंगे, फिर वापस यहाँ पे आएंगे। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट केस है, मैं बार-बार इधर क्यों आ जाता हूँ, थोड़ा सा इधर कर देते हैं इसको। ये वाला केस अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, बाहर की तरफ दिस इज एक्टोडर्म एंड ये पिंक कलर का आप लोगों को मीजोडर्म दिख रहा है एंड अंदर की तरफ ब्लू कलर का यहाँ पे एंडोडर्म दिख रहा है। एंड यहाँ पे भी आप लोगों को स्पेस दिख रहा है किसके बीच में, एक्टोडर्म के बीच में और एंडोडर्म के बीच में। लेकिन अगर आप इस वाले इमेज को और इस वाले इमेज को थोड़ा सा फोकस करेंगे, थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको एक चीज दिखाई देगी। एक बार देखो ध्यान से, थोड़ा सा टाइम दो।
कुछ दिखाना चाह रहा हूं। यहाँ पे आप लोगों को एक्टोडर्म दिख रहा है, यहाँ पे आपको एंडोडर्म दिख रहा है, और यहाँ पे स्पेस भी है और बीच बीच में उस स्पेस में मेसोडर्म के पैचेस प्रेजेंट है। लेकिन यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, यहाँ पे हमारा एक्टोडर्म है, अंदर की तरफ एंडोडर्म है, यहाँ पे मेसोडर्म है, ठीक है, और बीच में स्पेस भी है। अगर आप इस केस में देखेंगे तो यहाँ पे जो स्पेस है, ये जो स्पेस है बिटवीन एक्टोडर्म एंड एंडोडर्म या between body wall and gut wall, ठीक है, it is surrounded by, it is surrounded by, यहाँ पे जो बॉडी कैविटी है, बॉडी कैविटी जो है in case of this image, it is surrounded by mesoderm. अगर आप ध्यान से देखेंगे तो it is surrounded by mesoderm on every side, हर तरफ से मेसोडर्म से सराउंडेड है। इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, इस कंडीशन को हम सीलोमेट कंडीशन कहते हैं और ट्रू सीलोमेट कंडीशन कहते हैं। या ऐसी बॉडी कैविटी को हम ट्रू बॉडी कैविटी कहते हैं। हर तरफ से किससे सराउंडेड है, मेसोडर्म से सराउंडेड है। सो ये हमारी सीलोमेट कंडीशन है and this is true, true body cavity, true body cavity. अब आप पूछोगे भैया लास्ट वाले में क्या गड़बड़ है? लास्ट वाले में गड़बड़ यह है कि वहां पे स्पेस है एक्टोडर्म के बीच में और एंडोडर्म के बीच में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, but that space is not completely surrounded by mesoderm. ठीक है, यहाँ पे हम सिंपली ऐसे लिख सकते हैं कि जो बॉडी कैविटी है is not surrounded by mesoderm, not surrounded है बाय मेसोडर्म। तो ये जो कैविटी आप लोगों को दिख रही है, this is false cavity, this is called false cavity. ठीक है, क्यों फॉल्स कैविटी कह रहे हैं? क्योंकि वो जो स्पेस आप लोगों को दिख रहा है बिटवीन एक्टोडर्म एंड एंडोडर्म, वो हर तरफ से मेसोडर्म से सराउंडेड नहीं है। So this is false cavity. और टेक्निकली इसको हम क्या कहते हैं? टेक्निकली इसको हम कहते हैं सूडोसिलोमेट कंडीशन। क्या? सूडोसिलोमेट। सूडो का मतलब होता है फॉल्स, सीलोम, ठीक है, सीलोमेट यानी कि, या सीलोम यानी कि बॉडी कैविटी, ठीक है, तो बॉडी कैविटी और सीलोम लिखा हुआ है पर। तो ये हमारा क्या कहलाता है? सूडोसिलोम कंडीशन कहलाता है। एक बार फिर से देख लीजिए मैंने क्या बोला कि देखो यार, हमारी बॉडी के अंदर इंटरनल स्पेस होना एक ज़रूरी है ताकि एक ऑर्गन सिस्टम जो है नॉर्मली फंक्शन कर पाए, अपना नॉर्मल मूवमेंट वगैरह शो कर पाए। ठीक है, अब ये उनके अंदर ज़रूरी नहीं है जहाँ पे ऑर्गन्स इतने वेल डेवलप नहीं है, तो ठीक है, ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन शो कर रहा है, यहाँ पे स्पेस भी नहीं है प्लेटीहेलमिन्थीस के अंदर, उनके अंदर कुछ खास ऑर्गन्स भी नहीं है, लेकिन एस्केलमिन्थीस के अंदर थोड़ा सा ऑर्गन्स वगैरह डेवलप हो जाते हैं। तो ये जो कंडीशन आप लोग देख रहे हैं सूडोसिलोमेट वाली कंडीशन, ये आपको देखने को मिलती है एस्केलमिन्थीस के अंदर। यहाँ पे सूडोसिलोम हम क्यों कह रहे हैं? क्योंकि एक्टोडर्म और मेसोडर्म के बीच में स्पेस, सॉरी एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में स्पेस तो है, but that space is not completely surrounded by mesoderm, बल्कि वहां पे क्या प्रेजेंट है? मेसोडर्म के पैचेस प्रेजेंट है।
नेक्स्ट केस में यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच में स्पेस है and that space is completely surrounded by mesoderm, ठीक है, फ्रॉम एवरी साइड, बाहर की तरफ से भी अंदर की तरफ से भी, हर तरफ से उस स्पेस को किसने सराउंड कर रखा है, मेसोडर्म ने सराउंड कर रखा है। ये हमारा क्या है, एक ट्रू सीलोमेट कंडीशन है या सीलोमेट कंडीशन है। ये हम लोगों को देखने को मिलती है एनिलिडा से लेकर के एकदम एंड कॉर्डेटा तक, ठीक है। तो अब इसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे जब हम फाइलम्स पढ़ेंगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। सो एनिलिडा के बाद एनिलिडा से लेकर के एंड तक यानी कि कॉर्डेट्स तक आपको ये कंडीशन देखने को मिलती है। कूल है, बहुत बढ़िया। तो हम लोगों ने कौन-कौन से बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन पढ़ लिए? सबसे पहला level of organisation, next symmetry, and उसके बाद हमारा क्या है, बॉडी सीलोम या बॉडी कैविटी है, ठीक है। अगले पे आते हैं, that is body plan. Body plan is somehow similar to, कह सकते हो, चलो ठीक है रहने दो, कोई बात नहीं। बॉडी प्लान तीन तरीके के होते हैं, सेल एग्रीगेट, उसके बाद ब्लाइंड सेक और tube within tube body plan. Cell aggregate कौन सा कंडीशन होता है? यहाँ पे बॉडी जो होती है it is made up of loose cell aggregate, जैसे कि पॉरीफेरा की बॉडी हम लोगों ने देखा था, वो शो करती है सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये हम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्या है, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान और tube within tube body plan. Blind sac body plan वो होता है जहां पे आप लोगों को क्या देखने को मिले, सिंगल ओपनिंग देखने को मिले, सिंगल ओपनिंग देखने को मिले किसमें, for ingestion of food and for egestion of food, यानी कि फूड इंटेक करने के लिए और फूड को बाहर निकालने के लिए आपको क्या देखने को मिले, सिंगल ओपनिंग देखने को मिले। That plan is called blind sac body plan, ठीक है। तो सिंगल ओपनिंग है किसके लिए, फॉर इनटेक, ठीक है, और बाहर निकालने को क्या कहते हैं, अपटेक और आउटटेक। मुझे नहीं पता, मैं इंजेशन में थोड़ा टेक्निकल, आ, मेरी इंग्लिश थोड़ी सी कमज़ोर है, बट मैं टेक्निकली ठीक है, बायो में अच्छा हूँ, तो मैं यहाँ पे इंजेशन और इजेशन लिख देता हूँ, इंजेशन और इजेशन सिंगल ओपनिंग से हो रहा है, या आप इसको और आसान टर्म्स में कह सकते हैं कि mouth is anus, sorry mouth and anus same opening है। तो that is blind sac body plan. ये आप लोगों को किसमें देखने को मिलता है, सीलेंट्रेट से लेकर के प्लेटीहेलमिन्थीस में, ठीक है। सीलेंट्रेट हो गया हमारा, नाइडेरिया हो गया, प्लेटीहेलमिन्थीस हो गया, उसमें देखने को मिलता है। And tube within tube body plan, tube within tube body plan आप लोगों को क्या शो करता है कि यहाँ पे आपको दो ओपनिंग देखने को मिलेगी, एक तो यहाँ पे माउथ हो गया और एक यहाँ पे एनस हो गया। सो, यहाँ पे क्या बोला गया था, सीलेंट्रेट से प्लेटीहेलमिन्थीस, और वहाँ पे क्या बोला है, एस्केलमेंथिस टू कॉर्डेट्स। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग ना थोड़ा सा चाह रहे होंगे कि भैया ये सारे क्या नाम है, मतलब ये क्या कंडीशन है, ठीक है। तो मैं आपको एक काम करता हूँ, मैं आपको एनिमल के फाइलम्स जो हैं उनके एक बारी नाम बता देता हूँ ताकि आप लोगों के लिए चीज़ें आसान हो जाएं, और मैं आप लोगों को एक बारी रिवाइज भी करवा दूंगा। यहाँ तक का जो पोर्शन है वो मैं आप लोगों को एक बारी रिवाइज भी करवा दूंगा। सो, मेरे पास स्पेस कहाँ है? वैसे स्पेस तो किसी के पास है ही नहीं आजकल, ठीक है, सबका ही दिमाग खराब हो रखा है। चलो इस वाले पेज का यूज कर लेते हैं। हाँ जी, तो animal kingdom जो होता है हमारा, उसके अंदर हम लोगों को कितने फाइलम्स देखने को मिलते हैं। सबसे पहले let's start with, pen का कलर चेंज कर लें भाई साहब, थोड़ा सा समय दिया करें। तो पॉरीफेरा, पॉरीफेरा, पॉरीफेरा के बाद आता है हमारा नाइडेरिया, जिसको हम सीलेंट्रेटा भी बोलते हैं। फिर आता है हमारा टीनोफोरा, नेक्स्ट is Platyhelminthes, and उसके बाद फटाफट लिखते रहना भाई साहब साथ साथ आप भी, एस्केलमेंथीज। फिर आता है हमारा एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, या पहले इकाइनो डाल दूं, बात यही कि कुछ बुक्स में मोलस्का पहले दे रखा है, कुछ में इकाइनो पहले दे रखा है। मैं इकाइनो पहले लिख देता हूं, फिर मोलस्का, मोलस्का के बाद हमारा आता है हेमिकॉर्डेटा, एंड हेमिकॉर्डेटा के बाद आता है कॉर्डेटा। ये हमारे सारे के सारे फाइलम्स है ऑफ animal kingdom, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा है मैं आपको बता दूं। देखो कुछ कोट्स वगैरह बना लेते हैं, तो चलो ऐसे ही लिख देता हूँ। अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन के हिसाब से कि पॉरीफेरा जो होता है वो शो करता है सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, सेलुलर लेवल एसिमेट्री शो करता है, And cell aggregate body plan देखने को मिलता है। और कुछ तो नहीं छोड़ा, ठीक है। नाइडेरिया के अंदर हम लोगों को क्या देखने को मिलता है? अच्छा, वैसे तो इसके अंदर सेलुलर लेवल है और कोई जर्मिनल लेयर वगैरह है नहीं, तो अगर यहाँ पे आप ए सीलोमेट लिखना चाहते हो तो वो भी लिख सकते हो, डजेंट मैटर, सीलोम वगैरह यहाँ पे कुछ नहीं होता है। सो नाइडेरिया और सीलेंट्रेटा जो होता है ये कैसे होते हैं? ये tissue level of organisation show करते हैं एंड यहाँ पे हम लोगों को रेडियल सिमेट्री देखने को मिलती है एंड ये शो करते हैं क्या? Blind sac body plan. BS लिखा हुआ है, कहीं कुछ और समझ रहे हो, है ना। टीनोफोरा की भी बात करें तो सेम टिश्यू, फिर उसके बाद रेडियल सिमेट्री एंड फिर ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान। यहाँ पे लिख सकते हैं डिप्लोब्लास्टिक, क्योंकि यहाँ पे जर्म लेयर्स देखने को मिलती है। यहाँ पे भी आप लिख सकते हैं डिप्लोब्लास्टिक, वहाँ पे कोई भी जर्म लेयर नहीं होती है। प्लेटीहेलमिन्थीस से एस्केलमिन्थीस तक आप लोगों को सब में लास्ट तक, कॉर्डेटा तक, यहाँ तक आप लोगों को देखने को मिलेगी ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन, क्योंकि सबके सबके अंदर तीन जर्म लेयर्स देखने को मिलती हैं। प्लेटीहेलमिन्थीस हमारा कैसा है? ये ए सीलोमेट है, यहाँ पे कोई भी सीलोम नहीं होता है, ओके। लेकिन एस्केलमिन्थीस के अंदर हम लोगों को सूडो सीलोम कंडीशन देखने को मिलता है, सूडो सीलोम। अच्छा, बट एनिलिडा से लेकर के कहाँ तक, कॉर्डेटा तक, सबके अंदर हम लोगों को क्या देखने को मिलता है? सीलोमेट कंडीशन देखने को मिलता है, सीलोमेट। यहाँ पे हमारा क्या कंडीशन है? ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। और यहाँ पे थोड़े बहुत ऑर्गन्स वगैरह, ऑर्गन सिस्टम वगैरह देखने को मिलेंगे और यहाँ पे भी ऑर्गन देखने को मिलता है। बाकी एनिलिडा से हमारे ऑर्गन सिस्टम शुरू हो जाते हैं, ऑर्गन सिस्टम्स स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है, लास्ट तक। और क्या लिख सकते हैं? सिमेट्री। सिमेट्री की भी बात करें अगर हम तो यहाँ से लेकर के सारे के सारे एंड तक, ठीक है, एंड तक कैसे होते हैं? बायलेटरल सिमेट्री शो करते हैं, बायलेटरल सिमेट्री शो करते हैं। एक एक्सेप्शन है, दैट इज इकाइनोडर्मेटा, उसके बारे में अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो अभी हम लोगों ने चार पांच पॉइंट्स पढ़े थे, उस बेसिस पे मैंने फीचर्स लिखना शुरू कर दिए हैं। सोचो, मतलब चार पांच बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन पढ़े और उसके बेसिस पे आप चार चार पॉइंट्स अगर लिख पा रहे हैं तो इससे अच्छी बात तो कुछ हो ही नहीं सकती, क्योंकि अभी और भी बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। सिमेट्री के बाद अब मैंने आप लोगों को फाइलम्स दिखा दिए हैं, एक बार फिर से देखना है तो देख लो। Porifera, Cnidaria, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida and Arthropoda, फिर Echinodermata, Mollusca, Hemichordata, Chordata. Chordata के अंदर हम लोगों को तीन सब फाइलम्स देखने को मिलते हैं, यूरो, सिफेलो एंड वर्टिब्रेटा। सो उसके बारे में भी डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है।
चलो जी बढ़ते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट हमारा बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन जो है आफ्टर दी सेल या बॉडी प्लान इज सेगमेंटेशन। अब कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर हम लोगों को सेगमेंटेशन देखने को मिलता है, यानी कि बॉडी के अंदर डिविजन्स देखने को मिलती हैं। सेगमेंटेशन दो तरीके का हो सकता है, एक सेगमेंटेशन होता है हमारा सूडो सेगमेंट और एक होता है हमारा मेटामेरिक सेगमेंटेशन। एक होता है कैसा? Metameric segmentation. Pseudo segmentation क्या होता है उसके बारे में जरा जिक्र करते हैं। जैसे कि यहां पे देखो मैंने एक ऑर्गेनिज्म बनाया, अगर आप इसको अब देखो मैंने ऐसे ऊपर से थोड़े से कट्स लगा दिए, अगर आप इस ऑर्गेनिज्म को ऊपर से ऑब्जर्व करोगे, जब देखोगे बाहर से देखोगे, ऊपर से भी क्या बाहर से देखोगे, तो आपको लगेगा कि यार इसके ऊपर क्या हो रखा है। इसको थोड़ा सा हल्का सा और ऐसे करना है तो कर देते हैं, अगर नहीं विजिबल है तो। अगर आप इसको ऊपर से ऑब्जर्व करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि इसकी बॉडी के ऊपर या इसकी बॉडी सेगमेंटेड हो रखी है, बीच में से डिवाइडेड हो रखी है। एक तो ये सेगमेंटेशन हो गया। एक सेगमेंटेशन ये हो सकता है कि यहाँ पे एक ऑर्गेनिज्म है, दोनों में फर्क है। दोनों में फर्क क्या है? यहां पे आपको सेगमेंटेशन सिर्फ कैसा देखने को मिल रहा है, एक्सटर्नल देखने को मिल रहा है। यहां पे सेगमेंटेशन कैसा दिख रहा है आप लोगों को, इंटरनल भी देखने को मिल रहा है। अब बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं, उनको ऐसा लगता है कि पूरा का पूरा सेगमेंटेशन, पूरी की पूरी बीच में दीवार बनी हुई है, तो उनको लगता है कि भैया अगर यहाँ का कोई, यहाँ की कोई चीज़ यहाँ पे जानी होगी तो कैसे जाएगी। देखो बीच में छोटे मोटे मतलब पोर्स वगैरह होते हैं, जैसे अभी मैं अर्थवॉर्म के बारे में पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे दिखाऊंगा अभी कि हाँ उसकी बॉडी सेगमेंटेड होती है ऐसे, बट बीच में छोटा सा पोर होता है जिसके through digestive system, blood vessels वगैरह एक सेगमेंट से दूसरे सेगमेंट में पास होते रहते हैं, बट उनका सेगमेंटेशन इंटरनल है। यहाँ पे सेगमेंटेशन सिर्फ सुपरफिशियल है, तो ये बाहर की तरफ देखने को मिलता है, ये हमारे इंटरनल सेगमेंटेशन देखने को मिलता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्या है, हम लोगों से एग्जाम में इसके एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं। सो अभी हम आगे पढ़ेंगे, एनिलिडा के अंदर ये देखने को मिलता है, एनिलिडा हो गया, उसके बाद आर्थ्रोपोडा में भी आप लोगों को देखने को मिलता है, Arthropoda, and next is our Chordata. So Chordata के अंदर भी ये कंडीशन हम लोगों को देखने को मिलती है। ठीक है, सो मेटामेरिक सेगमेंटेशन है ये, इसका ध्यान रखना है। और बाकी जो हमारे होते हैं यूजुअली अगर उसमें सेगमेंटेशन होगा भी तो एक्सटर्नल होगा, सुपरफिशियल होगा। ठीक है, चलो जी आगे बढ़े। नेक्स्ट हमारा है दैट इज नोटोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड भी एक बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन है। नोटोकॉर्ड क्या कहती है कि ऑर्गेनिज्म के अंदर एक सॉलिड रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है। नोटोकॉर्ड क्या है? एक solid rod like structure, solid rod structure जो सपोर्ट प्रोवाइड करता है किसको? बॉडी को। ठीक है, ये सपोर्ट करता है किसको? बॉडी को। अब आप सोचोगे भैया हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है, हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है, लेकिन एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान जब हम बड़े हो जाते हैं, जब हम फीटल स्टेज से पास होते हैं, तो ये जो नोटोकॉर्ड होता है, जैसे अगर आप पीछे हाथ लगा के देखेंगे, so nit, uh, this notochord is replaced by vertebral column. ये जो आप देखते हैं रीढ़ की हड्डी, ठीक है, तो ये नोटोकॉर्ड से ही बनी है। अब सोचो आपकी बॉडी से अगर मैं रीढ़ की हड्डी को रिमूव कर दूं तो आप एकदम सीधा खड़े नहीं हो सकते हैं। सो, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स के अंदर ये solid rod like structure present होता है जो बॉडी को सपोर्ट करता है। जिन एनिमल्स के अंदर नोटोकॉर्ड होती है उन्हीं को हम क्या कहते हैं, कॉर्डेट्स कहते हैं। तो लास्ट वाला फाइलम जो है इसी फीचर के बेसिस पे बना है, जो कॉर्डेटा बना है इसी फीचर के बेसिस पे बना है। जिनके अंदर नहीं होते हैं, ठीक है, तो कौन से हैं, पॉरीफेरा से लेकर के हेमी कॉर्डेटा तक सारे के सारे कैसे हैं, नॉन कॉर्डेट्स हैं, क्योंकि इनके अंदर आपको नोटोकॉर्ड या सॉलिड रॉड लाइक स्ट्रक्चर देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। आगे चलते हैं। Next is, uh, circulatory system, open और क्लोज। तो ये भी एक बेसिस था कि हाँ भाई इस बेसिस पे भी हम लोग अलग-अलग फाइलम्स को क्लासीफाई करते थे कि ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है। थोड़ा ब्रीफ में बताऊंगा इसके बारे में, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा। आप लोग वहाँ पे देख सकते हो। सबसे पहले क्लोज वाली साइड में आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, यहाँ पे आप लोगों को ब्लड वेसल्स वगैरह बड़े तरीके से दिख रहा है, हार्ट अच्छे तरीके से दिख रहा है। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम में ब्लड जो होता है ये फ्लो करता है इनसाइड वेसल्स एंड कैपिलरीज, तो ब्लड वेसल्स के अंदर फ्लो करता है, सिंपल सी बात। यहाँ पे जो वेसल सिस्टम है वो इन, अ, वेल डेवलप नहीं होता है, तो ब्लड जो होता है वो बॉडी के अंदर ऐसे ही फ्लो कर रहा होता है। जैसे कि यहाँ पे आप हार्ट देखेंगे तो यहाँ से अपना ब्लड जो है वेसल्स के थ्रू आया, यहाँ पे ऐसी बॉडी ऑर्गन्स के साथ कॉन्टैक्ट में है। तो यहाँ पे वेसल सिस्टम जो होता है it's not well develop. Vessel system जो होता है नॉट वेल डेवलप्ड, ठीक है, और ब्लड जो होता है वो फ्लो करता है ओपनली। या फिर इसको दूसरी भाषा में ऐसे भी कह सकते हैं कि जो ब्लड होता है हमारा, ब्लड जो होता है in case of open circulatory system वो डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है ऑर्गन्स के साथ, डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है किसके, ऑर्गन्स के साथ। वहां पे तो क्या कैपिलरीज के थ्रू डिफ्यूजन वगैरह हो रहा है, यहाँ पे तो डायरेक्टली जैसे मान लो ये ऑर्गन्स हैं, ये येलो कलर के स्ट्रक्चर, तो ब्लड इनके डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है, ठीक है। सो यहाँ पे वेसल सिस्टम वेल डेवलप नहीं है, वहाँ पे वेसल सिस्टम वेल डेवलप है, आप देख भी सकते हैं, इमेज भी बढ़िया तरीके से दिख रही है, कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। नेक्स्ट हमारा क्या है, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में सिर्फ एक ही चीज़ देखनी है, ज़्यादा कुछ नहीं। तो यहाँ पे दो कंडीशंस है, दैट इज प्रोटोस्टोमिएट्स और ड्यूट्रोस्टोमिएट्स। देखो स्टोमिया या स्टोमा का मतलब होता है माउथ, ठीक है, स्टोमा का मतलब जो है दैट इज माउथ। तो इसको ना बच्चे बहुत सारे रटने की कोशिश करते हैं। प्रो का मतलब पहले, ठीक है, प्रो का मतलब पहले। तो प्रोटोस्टोमेट्स वो होते हैं जिनके अंदर फर्स्ट ओपनिंग जो होती है वो क्या बनती है, माउथ बनती है, या पहले माउथ बनता है फिर उसके बाद एनल ओपनिंग बनती है। जो प्रोटोस्टोम्स वो होते हैं जिसके अंदर पहली ओपनिंग जो होती है माउथ बनती है, बाद में एनल ओपनिंग बनती है। तो मैं ब्लास्टोपोर वगैरह पे भी नहीं जाऊंगा क्योंकि उससे ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाएगा। सो अभी के लिए बस इतना याद रखिए कि प्रोटोस्टोमेट्स कौन से होते हैं जिसके अंदर पहले फर्स्ट ओपनिंग जो होती है वो कौन सी डेवलप होती है, फर्स्ट ओपनिंग जो डेवलप होती है that is mouth. Okay, so Platyhelminthes से मोलस्कास तक जो होते हैं वो ये कंडीशन शो करते हैं। ड्यूट्रो का मतलब होता है लेट और वी कैन से बाद में। सो लेट स्टोमा मतलब माउथ। तो यहाँ पे माउथ जो होता है लेट बनता है, बाद में बनता है, यानी कि यहाँ पे फर्स्ट ओपनिंग जो होती है वो बॉडी के अंदर कौन सी बनती है, एनल ओपनिंग बनती है। So in case of deuterostomates anal opening पहले बनती है, एनस पहले बनता है एंड बाद में फिर माउथ बनता है। एग्जाम्पल इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेट्स के अंदर ये कंडीशन देखने को मिलती है। ओके, बहुत ईजी है, बहुत सिंपल है। प्रो का मतलब पहले, स्टोमा का मतलब माउथ। सो प्रोस्टोमिएट्स यानी कि ये प्रोटोस्टोमिएट्स, तो पहले माउथ बना है, ड्यूट्रो का मतलब बाद में, लेट एंड स्टोमा का मतलब माउथ, तो लेट माउथ बना है, पहले एनल ओपनिंग बनी है। ओके, नेक्स्ट हमारे यहाँ पे अब क्लासिफिकेशन वाला स्लाइड आ रहा है। तो अब क्लासिफिकेशन वाला स्लाइड एक बारी मैं समझाऊंगा आप लोगों को अच्छे तरीके से, एंड उसके बाद फिर हम फाइलम के फीचर्स पे शुरू कर देंगे। पॉलीफेरा वगैरह जो है, बाकी सारे डिफरेंट फाइलम्स जो हैं, इनको फटाफट अच्छे तरीके से सारे फीचर्स देख करके, इनके बारे में समझ करके इसको खत्म करेंगे। ठीक है, चलिए जी चलते हैं आगे। ओके, सो यहाँ पे आपके सामने पूरा का पूरा चार्ट है, ठीक है, किंगडम एनिमेलिया का। सो बेसिकली यहाँ पे ये दिखाया गया कि देखो पैराजोआ जो है और यूमेटोजोआ, ये क्या दिखा रखा है कि पहला क्लासिफिकेशन जो था it was on the basis of, uh, levels. तो यहाँ पे देखो सेलुलर लेवल है, यहाँ पे टिश्यू और ऑर्गन लेवल दे रखा है, ऑर्गन सिस्टम लेवल दे रखा है। फिर उसके बाद सिमेट्री की हेल्प से हम लोगों ने दो अलग ग्रुप्स और बना दिए, रेडियल और बायलेटरल के। फिर रेडियल के अंदर हमारा टीनोफोरा एंड सीलेंट्रेटा वगैरह आ चुका है। फिर यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ ट्रिप्लोब्लास्टिक और ऑर्गन सिस्टम के बेसिस पे फर्दर क्या कहते हैं डिविजन्स बना दिए हैं, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के बेसिस पे बना दिए, प्रोटोस्टोमस, ड्यूट्रोस्टोमस। प्रोटोस्टोमस के अंदर हम लोगों ने सीलोम के बेसिस पे क्लासिफिकेशन कर रखा है, ठीक है। तो इस तरीके से अपना पूरा का पूरा animal kingdom को क्लासीफाई किया गया है। आप इस चार्ट को बाद में भी स्टडी कर सकते हैं, देख सकते हैं, आपको थोड़ा एक आइडिया लग जाएगा, ब्रीफ आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया गया था। सो हम लोग स्टार्ट करते हैं, ज्यादा लेट नहीं करते, आते हैं सबसे पहले अब पहले फाइलम के ऊपर और उसके बारे में डिस्कशन करते हैं, ठीक है। सो फर्स्ट हमारा जो फाइलम है दैट इज पॉरीफेरा।
पॉरीफेरा नाम में देखो हर एक चीज जो होती है उसके नाम में सब कुछ छुपा होता है। पॉरीफेरा जो है इसके नाम में लिखा हुआ है पॉ, कहाँ गया ये पोर, ठीक है। तो फेरा का मतलब होता है बियरिंग, तो these are the pore bearing animals. कैसे हैं ये? पोर बियरिंग एनिमल्स हैं। कॉमनली इसको हम स्पॉन्जेस भी कहते हैं। एक्वेटिक होते हैं यानी कि पानी के अंदर पाए जाते हैं। And mostly they are sessile. Sessile का मतलब ये अटैच्ड होते हैं टू द सरफेस, किसी सरफेस से आप लोगों को अटैच्ड देखने को मिलेंगे, मूवेबल नहीं होते, मूव नहीं करते हैं, ठीक है। Okay, next point, mainly marine होते हैं बट कुछ कुछ फ्रेश वाटर फॉर्म्स भी आप लोगों को देखने को मिलती है, जैसे कि स्पॉन्जिला। तो स्पॉन्जिला एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल बन जाता है, क्यों? क्योंकि ये एक फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है, ये एक फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है, ठीक है जी, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट पे आते हैं, यहाँ पे अगली बात क्या बोली गई है, सॉलिटरी है और कॉलोनियल है, यानी कि अकेले भी रह सकते हैं। सॉलिटरी का मतलब होता है अकेले, कॉलोनियल यानी कि साथ में भी रह सकते हैं, कॉलोनीज में भी रह सकते हैं। और एंटायर बॉडी के ऊपर बहुत सारे आप लोगों को पोर्स देखने को मिलते हैं। दिस इज द रीजन इसको हम क्या कहते हैं, पॉरीफेरा कहते हैं। और जैसे स्पॉन्ज नहीं होता एक, स्पॉन्ज के ऊपर बहुत सारे पोर होते हैं, ठीक है, उसको प्रेस करोगे तो पानी बहुत, मतलब वो पानी एब्जॉर्ब कर सकता है, प्रेस करोगे तो बहुत सारा पानी निकलता है, बहुत सॉफ्ट सा होता है। उसी तरीके से ये होते हैं हमारे, इसलिए इनको हम लोग स्पॉन्जेस भी बोलते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो इनकी पूरी की पूरी बॉडी अगर आप देखेंगे, पूरी की पूरी बॉडी के ऊपर आप लोगों को छोटे छोटे स्पोर्स देखने को मिल रहे हैं, सॉरी पोर्स देखने को मिल रहे हैं। ये रहा, यहाँ पे, यहाँ पर छोटे छोटे पोर्स आप लोगों को पूरी की पूरी बॉडी पे देखने को मिलते रहते हैं ऑलमोस्ट, ठीक है। सो ये जो स्मॉल पोर्स आप लोगों को दिख रहे हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, ऑस्टिया कहते हैं, वो साइड में मेंशन भी है। सो दिस इज ऑस्टिया। ऊपर की तरफ देखोगे तो एक लार्ज पोर या लार्ज ओपनिंग देखने को मिल रही है। इस लार्ज ओपनिंग को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं ऑस्क्यूलम। तो ऑस्क्यूलम के अंदर और ऑस्टिया के अंदर कभी कंफ्यूज मत होना कि क्या है क्या नहीं है। तो स्मॉल पोर्स जो होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, ऑस्टिया कहते हैं, और लार्ज जो होते हैं उसको हम ऑस्क्यूलम कहते हैं। तो <clears throat> इनकी बॉडी के अंदर ना एक वाटर कह सकते हो ट्रांसपोर्ट सिस्टम चल रहा होता है, या वाटर कैनाल सिस्टम चल रहा होता है इनकी बॉडी के अंदर। जो हमारा वाटर होता है वो ऑस्टिया के थ्रू एंटर करता है, एक लार्ज ओपनिंग होती है ऑस्कुलम, उसके थ्रू वाटर जो है एग्जिट कर जाता है। सो ये देखेंगे अगर आप तो पोर्स के थ्रू वाटर एंटर करता रहता है और इस लार्ज ऑस्कुलम के थ्रू बाहर निकलता रहता है। एंड जो कमिंग वाटर है अपने साथ फूड वगैरह लेके आता है, ठीक है, फ्रेश ऑक्सीजन लेके आता है। तो ये जो फूड वगैरह है, फ्रेश ऑक्सीजन वगैरह जो है डिफ्यूजन वगैरह के थ्रू एक्सचेंज होती रहती है। फूड को ट्रैप करने के लिए यहाँ पे फ्लैजिलेटेड सेल्स होते हैं, उसके बारे में भी, भी हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे आते हैं, स्पॉन्जेस हैव वेरियस बॉडी। अभी देखो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे फूड वगैरह का जो मैंने जिक्र करा उसको भी भूल जाओ, अभी के लिए बस ये याद रखो कि बॉडी के ऊपर न्यूमरस पोर होते हैं, जिसको हमने क्या बोला, ऑस्टिया बोला, और एक लार्ज ऊपर ओपनिंग होती है जिसको हमने क्या बोला, ऑस्क्यूलम बोला। ऑस्टिया के थ्रू वाटर एंटर करता है, ऑस्क्यूलम के थ्रू एग्जिट करता है। <clears throat> नाउ स्पॉन्जेस जो होते हैं they have various body form and shape with irregular, कह सकते हैं विद इरेगुलरिटी कह सकते हो, यानी कि एसिमेट्रिकल होते हैं हमारे ये। सो मोस्टली एसिमेट्रिकल यहाँ पे मेंशन्ड है। रेडियल सिमेट्री हम लोगों को देखने को मिलती है किसके अंदर, साइकन के अंदर और ल्यूकोसोलिना के अंदर। So this is also important now. हम लोगों से एग्जाम में पूछ सकते हैं कि किस स्पॉन्ज के अंदर रेडियल सिमेट्री देखने को मिलती है, क्योंकि रेडियल सिमेट्री मिलने के चांसेस जो हैं वो काफ़ी रेयर होते हैं, मतलब कि ये काफ़ी कम देखा जाता है स्पॉन्जेस के अंदर, because mostly they are asymmetrical. But Sycon जो होता है हमारा और ल्यूकोसोलिना जो होता है they show radial symmetry. Multicellular होते हैं, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि cellular level of organisation show कर रहे हैं। एसिलोमेट है, अब जाहिर सी बात है कि यार देखो जब इसके अंदर जर्म लेयर्स ही नहीं है, यानी कि एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म वगैरह है ही नहीं, तो सीलोमेट की तो बात मैं सीलोम की तो बात कहाँ से करूँ, तो सीलोम भी एब्सेंट होता है। सो, वही बातें लिखी हुई है यहाँ पे, मल्टी सेलुलर, एसिलोमेट्स या सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन एक ही बात है। अब ये इंपॉर्टेंट कहानी है अबाउट पॉरीफेरा, क्योंकि इसके बारे में एनसीईआरटी के अंदर भी जिक्र नहीं किया गया है। तभी मैंने आप लोगों से स्टार्टिंग में बोला था कि जो लेक्चर है आप लोगों के लिए, अगर आप नीट का एग्जाम देना चाहते हैं या बोर्ड्स लेवल पे भी पढ़ना चाहते हैं तो दोनों के लिए ही काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। नाउ बॉडी वॉल जो होती है इसके अंदर आप लोगों को तीन लेयर्स देखने को मिलती है। सबसे बाहर वाली को हम कहते हैं क्या, पिनाकोडम, एंड उसके अंदर वाली को कहते हैं हम लोग क्वानोडम, और इन दोनों के बीच में जेलेटिनस मटेरियल होता है जिसको हम कहते हैं मीजनकाइम। मीजनकाइम के अंदर भी हम लोगों को सेल्स देखने को मिलते हैं, उसके बारे में भी बात करते हैं अभी। सो, इस इमेज को मैं ज़रा जूम कर देता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो बाहर की तरफ आप लोगों को फ्लैट सेल्स थोड़े बहुत दिख रहे होंगे, जिसको हम क्या कहते हैं, पिनाकोडम कहते हैं। तो पिनाकोडम बेसिकली बॉडी का शेप वगैरह मेंटेन करके रखते हैं। एंड इनर साइड पे आप लोगों को क्वानोडम एक लेयर देखने को मिल रही है, जहां पे प्रेजेंट होते हैं हमारे क्वानोसाइट्स, उसके बारे में भी बात करते हैं। बीच में हमारा जेलेटिनस मटेरियल है जिसको हम क्या बोलते हैं, मीजनकाइम। ठीक है, चलो जी अब देख लो इसको। मीजनकाइम के अंदर प्रेजेंट होते हैं सर्टेन अमीबोसाइट्स। इसको थोड़ा सा ऊपर कर दूं मैं, एक सेकंड दीजिए मुझे। ठीक है, तो मीजनकाइम के अंदर प्रेजेंट होते हैं अमीबोसाइट्स। अमीबोसाइट्स ना एक तरीके से हमारे मान लो कि स्टेम सेल्स है पॉरीफेरा के, किसी भी तरीके के सेल्स को बना सकते हैं। जैसे कि अमीबोसाइट्स जो होते हैं ये स्क्लेरोब्लास्ट बनाते हैं, जो कि क्या करता है, स्केलेटन एलिमेंट्स बनाता है, स्पिक्यूल्स वगैरह। जैसे हमारा जो स्पॉन्ज होते हैं उसके अंदर हम लोगों को कैल्शियम के और सिलिकॉन के स्पिक्यूल्स, वो भी दिखाऊंगा मैं अभी, वो देखने को मिलते हैं, या आगे मैंने शायद लगाया होगा।
एक बारी मैं चेक कर लेता हूँ, ठीक है। सो ये देखो इस तरीके के स्ट्रक्चर्स बनाता है। सो ये भी कौन बनाता है? स्क्लेरोब्लास्ट बनाता है, या वहां पे स्पॉन्जोब्लास्ट वगैरह होते हैं वो बनाते हैं। तो ये कहीं ना कहीं स्केलेटल एक तरीके से बॉडी का स्केलेटन बनाने में हेल्प करते हैं। और ये किससे बना है सेल? स्क्लेरोब्लास्ट से बना है। स्क्लेरोब्लास्ट किससे बना है? अमीबो, अमीबोसाइट से बना है। तो amoebocytes are nothing but they are just like stem cells of poriferans, जो डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स बनाने की कैपेबिलिटी रखते हैं। जैसे कि हमारे अमीबोसाइट्स ही जो होते हैं ये एग सेल भी बनाते हैं या ओसाइट बनाते हैं। तो यहाँ पे आपको ओसाइट और एग सेल दिख रहा है। यही हमारा अमीबोसाइट जो होता है यही स्पर्म वगैरह भी बनाता है। तो जो गैमीट्स वगैरह का फॉर्मेशन होता है वो भी अमीबोसाइट से ही होता है। तो अमीबो, अमीबोसाइट को अगर मैं कंपेयर करना चाहूँ so it is basically totipotent या प्लूरीपोटेंट सेल कह लो, बट अगर मैं कंपेयर करना चाहूँ तो स्टेम सेल की तरह होता है, ह्यूमंस के स्टेम सेल्स की तरह होता है, जो डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स को बना सकता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे लोफोसाइट लिखा हुआ है, वो कोलेजन सिक्रेट करते हैं, किससे बनता है? हमारे अमीबोसाइट से ही बनता है, ठीक है। चलो जी, दूसरी बात, पिनाकोडम आउटरमोस्ट लेयर था जिसके अंदर पिनाकोसाइट्स प्रेजेंट होते हैं, और वो क्या बनाते हैं? आउटर कवरिंग ऑफ स्पॉन्ज में फैगोसाइट लार्ज फूड पार्टिकल्स, तो फूड पार्टिकल्स वगैरह को ब्रेक करने में वो हेल्प करते हैं। स्क्लेरोसाइट जो आप लोगों को दिख रहा है ये भी अमीबोसाइट से बनता है, ठीक है। एंड ये क्या सेक्रेट करता है? सिलिका के स्पिक्यूल्स। तो सारा स्केलेटन सिस्टम जो होता है या बॉडी के सेल्स वगैरह जो होते हैं अमीबोसाइट से ही बनते हैं। अंदर की तरफ अगर देखेंगे, ये बाहर वाली पिनाकोडम होगी, पिनाकोडम के अंदर पिनाकोसाइट्स हैं। अभी के लिए अभी मान के चलो उसका मेन रोल जो है वो आउटर बॉडी कवरिंग है, सपोर्ट है। ये फूड पार्टिकल वगैरह को फैगोसाइट करने का भी फंक्शन या फंडा हटा दो क्योंकि कंफ्यूज करेगा आप लोगों को। अंदर की तरफ आप लोगों को फ्लैजिलेटेड सेल्स दिख रहे हैं। इन फ्लैजिलेटेड सेल्स को हम कहते हैं क्वानोसाइट्स। ये सेल्स जो होते हैं इनके फ्लैजिला मूव करते रहते हैं, तो वाटर का जो फ्लो है वो मेंटेन करके रखते हैं। ये वाटर को अगर वाटर ऑस्टिया से एंटर कर रहा है, ऑस्टिया से एंटर कर रहा है तो उसको ऊपर की तरफ पुश करते हैं, ऑस्कुलम की तरफ पुश करते हैं, तो एक डायरेक्शन के अंदर वाटर का फ्लो करवाते हैं। साथ ही साथ अभी हम देखेंगे कि फूड पार्टिकल्स को भी ये ट्रैप करते हैं, ठीक है। तो फूड पार्टिकल्स जो वाटर के अंदर होता है उसको भी पकड़ लेता है। बहुत सारे फंक्शन होते हैं, बट क्वानोसाइट का दो मेन फंक्शन जो है कि वाटर करंट जो होता है ऑस्टिया से ऑस्कुलम की तरफ मेंटेन करके रखता है और फूड पार्टिकल्स वगैरह को ये ट्रैप करता है। बॉडी वॉल के सेंटर में एक लार्ज कैविटी आप लोगों को दिख रही है, इस कैविटी को हम कहते हैं स्पॉन्जोसील, स्पॉन्जोसील, ठीक है। बढ़ते हैं आगे की तरफ। सो यहाँ पे आपको कैनाल सिस्टम और वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम देखने को मिलता है, which is unique feature of sponges. This is important क्योंकि एक इसका यूनिक फीचर है। पाथवे क्या होता है वाटर का? It is helpful in food gathering, respiratory exchange and removal of waste. देखो respiration and removal of waste सब कैसे हो रहा है? डिफ्यूजन के थ्रू हो रहा है।
फूड गैदरिंग में कौन पार्टिसिपेट करता है? क्वानोसाइट्स हेल्प करते हैं। क्वानोसाइट्स जो है, जो फ्लैजिलेटेड सेल्स थे, इसको हम कोलार सेल्स भी कहते हैं, ये हेल्प करते हैं। ठीक है जी, बाकी सारी चीजें कैसे हो रही है? डिफ्यूजन के थ्रू हो रही है। नाउ क्वानोसाइट्स फॉर्म करते हैं लाइनिंग ऑफ स्पॉन्जोसिल। तो स्पॉन्जोसिल जो कैविटी थी उसके अंदर की तरफ इनर लाइनिंग जो होती है किससे बनी है? क्वानोसाइट्स और कोलार सेल से बनी हुई है। Ceaseless beating of flagella helps in maintaining flow of water current. तो वाटर करंट जो होता है फ्लैजेला की बीटिंग से वाटर करंट जो होता है मेंटेन रहता है, तो ऑस्टिया के थ्रू ऑस्कुलम से वाटर निकलता रहता है एंड साथ ही साथ अपना फूड को भी ट्रैप करता रहता है। तो ये जो वाटर कैनाल सिस्टम है या वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, इसके कुछ स्पेसिफिक फंक्शंस हैं, ठीक है, वो क्या क्या देख लो। इसमें पहली पॉइंट तो बोला है कि एक यूनिक फीचर है स्पॉन्जेस का, ठीक है। वाटर एंटर करता है किसके थ्रू? ऑस्टिया के थ्रू, फिर बॉडी कैविटी में जाता है स्पॉन्जोसील में और वहां से फिर ऑस्कुलम के थ्रू बाहर निकल जाता है। सो यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे इस वाले केस में भी, तो वाटर हमारा ऑस्टियो के थ्रू एंटर करके स्पॉन्जोसील में जाएगा, फिर ऑस्कुलम से बाहर निकल जाएगा। फिर this pathway is helpful in food gathering. Food वगैरह जो होता है उसी वाटर के थ्रू आता है एंड क्वानोसाइट उस फूड को पकड़ लेते हैं। रेस्पिरेशन हो गया, एक्सक्रीशन हो गया, सब कुछ किसके थ्रू होता है? इसी के थ्रू होता है, क्योंकि वाटर जो होता है फ्रेश, मतलब बेसिकली जो कैनाल सिस्टम है इसकी वजह से फ्रेश वाटर आता है। फ्रेश वाटर आएगा तो फ्रेश ऑक्सीजन लेकर के आएगा, उससे ऑक्सीजन डिफ्यूज करके स्पॉन्जेस में आ जाती है। वेस्ट होता है कोई तो बॉडी से डिफ्यूज करके इस वाटर में चले जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें किसके थ्रू होती हैं? इसी वाटर सिस्टम के थ्रू होती है। एंड एक्सक्रीटरी मैटर जो होता है in case of sponges, excretory जो वेस्ट सब्सटेंस है वो कौन सा है? वो है अमोनिया। वो कौन सा है? अमोनिया है, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे एक कनाल सिस्टम का सीक्वेंस दे रखा है, देखो वाटर, ऑस्टिया, फिर स्पॉन्जोसील, फिर ऑस्कुलम के through water out. Now nutrition जो है होलोजोइक है, यानी कि यहाँ पे सॉलिड फूड पार्टिकल को एनगल्फ किया जाता है। सॉलिड फूड अमीबा की तरह पार्टिकल को क्या किया जाता है? एनगल्फ किया जाता है, ठीक है। डाइजेशन हमारा कैसे हो सकता है? इंटरसेलुलर होता है, इंटरसेलुलर। अब दो तरीके के डाइजेशन होते हैं, कुछ कुछ बातें मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में ही डिटेल में बता दूंगा, फिर मैं बाद में आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि आपको वो चीजें याद रखनी है। जैसे कि अब मैं आपको डाइजेशन के बारे में बताना चाह रहा हूँ कि डाइजेशन जो हमारा कैसा होता है वो इंट्रासेलुलर और एक्स्ट्रासेलुलर दो तरीके से हो सकता है। इंट्रासेलुलर डाइजेशन कौन सा होता है? जब कोई डाइजेशन विद इन सेल हो, ठीक है, विद इन सेल जब डाइजेशन होता है उसको हम कहते हैं इंट्रासेलुलर। एग्जाम्पल के तौर पे आप अमीबा का एग्जाम्पल ले सकते हैं, इसको भी छोड़ो, क्वानोसाइट्स को भी छोड़ो, अमीबा का एग्जाम्पल ले लो। अमीबा एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, तो फूड पार्टिकल को एनगल्फ करता है एंड फूड वैक्यूल के फॉर्म में, और उसको उसमें डाइजेस्ट करके एब्जॉर्ब कर लेता है, फिर बॉडी से बाहर निकाल देता है। लेकिन अपना एग्जाम्पल लोगे अगर, तो हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है कि जैसे इंटेस्टाइन के थ्रू अगर खाना पास हो रहा है तो इंटेस्टाइन एक स्पेस है, हमारी बॉडी के सेल्स जो होते हैं उस स्पेस के अंदर डाइजेस्टिव जूसेस को रिलीज करते हैं <clears throat> और उस स्पेस के अंदर, कैविटी के अंदर वो डाइजेस्ट होता है खाना बिकॉज ऑफ डाइजेस्टिव जूसेस, और बाद में उसको एब्जॉर्ब किया जाता है। यहाँ पे आप स्टमक का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। जैसे स्टमक जो होता है उसके अंदर क्या है, स्पेस ही है, खाना ही है, तो जो स्टमक एंजाइम रिलीज करता है, ठीक है, उससे हमारा खाना जो है डाइजेस्ट होता है, बाद में उसको एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। वहाँ पे सेल के अंदर डाइजेशन नहीं हो रहा है, वहाँ पे एक स्पेस के अंदर डाइजेशन हो रहा है। इंट्रासेल्यूलर डाइजेशन मतलब कि with in cell digestion, extra cellular यानी कि सेल के बाहर। अब सेल के बाहर मतलब ऐसा नहीं कि बॉडी के बाहर, सेल के बाहर मतलब कि जो सेल के बाहर स्पेस है, आसपास कैविटी है उसमें। जैसे कि स्टमक के अंदर देखेंगे तो स्टमक बैग लाइक स्ट्रक्चर है, उसके अंदर जो स्पेस है उसमें डाइजेशन होता है। इंटेस्टाइन एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है तो उस ट्यूब के अंदर डाइजेशन होता है, तो that is extra cellular digestion. <clears throat> हालांकि यहाँ पे देख सकते हैं आप कोएनोसाइट जो होता है अपने फ्लैजेला के हेल्प से फूड पार्टिकल्स को पकड़ता है, उनको इंटेक करता है और अंदर फूड वैक्यूल बना के उनको डाइजेस्ट करता है। तो इन केस ऑफ स्पॉन्जेस यहाँ पे डाइजेशन हमारा कैसा है, इंट्रा सेल्यूलर डाइजेशन है। ओके, नाउ स्केलेटन कैसा है, इंटरनल है, अगेन कंसिस्ट करता है ऑफ टाइनी कैल्केरियस स्पिक्यूल्स, तो कैल्शियम के स्पिक्यूल्स होते हैं, सिलिशियस स्पिक्यूल्स यानी कि सिलिका के स्पिक्यूल्स होते हैं। स्पिक्यूल्स हमारे बेसिकली कह सकते हो पॉइंटेड स्ट्रक्चर्स होते हैं छोटे छोटे, ठीक है, इन्हीं को स्पिक्यूल्स बोलते हैं। एंड स्पॉन्जिन फाइबर्स भी देखने को मिलते हैं, कुछ फाइबर्स भी देखने को मिलते हैं, और सब कुछ कहाँ होता है, मीजनकाइम में होता है। स्क्लेरोब्लास्ट सीक्रेट करता है स्पिक्यूल्स, किससे बना था, अमीबोसाइट से, अमीबोसाइट से। उसी तरीके से स्पॉन्जियोब्लास्ट जो होता है हमारा, ये बनाता है स्पॉन्जिन फाइबर्स, ये भी किससे बनते हैं, अमीबोसाइट से बनते हैं। तो स्केलेटन के नाम पे यहाँ पे छोटे छोटे स्पिक्यूल्स हैं कैल्शियम के और सिलिकॉन के और फाइबर्स हैं, जो बॉडी को एक तरीके से सपोर्ट वगैरह प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन किसके थ्रू हो रहा है, डिफ्यूजन के थ्रू हो रहा है। एक्सक्रीटरी मैटर अमोनिया है, ये बात भी हम बता चुके हैं। रिप्रोडक्शन होने के अलग अलग तरीके हैं, कौन कौन से हैं जरा देख लेते हैं इसको हम लोग। सो बाइसेक्सुअल, सॉरी बाइसेक्सुअल कह रहा हूँ, asexual and sexual. Asexual fragmentation यानी कि बॉडी फ्रेगमेंट्स में ब्रेक करेगी। क्लास टेंथ में आप लोग हाउ डू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस में ये बात पढ़ चुके हैं। बॉडी फ्रेगमेंट्स में ब्रेक करेगी and each fragment will form a new individual या बडिंग, छोटा सा बर्ड्स बनेगा जैसे कि हाइड्रा के ऊपर बनता है, एंड वो बर्ड डिटैच करके एक नया इंडिविजुअल बना देगा। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अमीबोसाइट्स जो होते हैं वो गैमीट्स बनाते ही रहते हैं, ठीक है, जो हमारा वो एग सेल है या स्पर्म है वो बनाते रहते हैं, तो वो पॉसिबिलिटी यहाँ पे है। तो स्पर्म और एग फ्यूज करते हैं and it forms the zygote, और वो जाइगोट अपना ग्रो करके एक नया स्पॉन्ज बना देता है। लेकिन यहाँ पे एक काफ़ी इंटरेस्टिंग सी बात है, अभी आपको बताएंगे। So reproduction asexual budding of fragmentation, तो आप देख सकते हैं बड छोटा सा बनता आपको दिखाई दे रहा है। जब ये बड बन जाता है तो डिटैच होकर के नया पेरेंट, सॉरी नया और इंडिविजुअल बना देता है। चलो जी, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आप लोगों को बर्ड्स, कभी-कभी बर्ड्स इंटरनली भी बनते हैं, ठीक है, लेकिन वो अनफेवरेबल कंडीशन में देखने को मिलता है। ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, बट इसके बारे में देख लेना। सो एंडोजीनियस यानी कि जब इंटरनल बर्ड्स बनते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान, उसको हम कहते हैं गैम्यूल्स। ये इंपॉर्टेंट है, आप लोगों से हो सकता है कि पूछ लिया जाए कि गैम्यूल्स और इंटरनल बर्ड्स किसके अंदर आपको देखने को मिलते हैं, या एंडोजीनियस बर्ड्स जो अंदर की तरफ बन रहे हैं किसमें देखने को मिलते हैं। सो इन केस ऑफ हमारा स्पॉन्जेस, ठीक है। इसका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन काफी इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग कैसे, यहाँ से यहाँ पे लिखा हुआ है हर्माफ्रोडाइट। हर्माफ्रोडाइट वर्ड आपको बहुत बारी, बहुत बारी देखने को मिलेगा। हर्माफ्रोडाइट का मतलब होता है बाइसेक्सुअल, यानी कि स्पॉन्जेस जो होते हैं उसके ऊपर मेल एंड फीमेल दोनों सेक्सेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। अच्छा, बट बाइसेक्सुअल है यानी कि मेल एंड फीमेल दोनों सेक्स ऑर्गन्स है, तो भी यहाँ पे फर्टिलाइजेशन जो होता है वो दो अलग-अलग पेरेंट्स के बीच में होता है, एक इंडिविजुअल सेम इंडिविजुअल के बीच में नहीं होता है। उसका एक रीजन है। द, uh, यहाँ पे देखो क्रॉस जो होता है it is due to protogynny. Protogynny condition का मतलब क्या होता है, प्रोटोगनस कंडीशन का क्या मतलब होता है कि यहाँ पे फीमेल एग जो होता है वो डेवलप करता है फर्स्ट, ठीक है, या डेवलप करता है अर्ली कंपेयर टू स्पर्म, ठीक है, ये पहले बनता है। तो <clears throat> मान लो कि अगर एग वगैरह पहले बना है तो जिस स्पॉन्ज के अंदर स्पर्म अब बन रहे हैं, लेट बन रहे हैं, उसके स्पर्म वाटर के थ्रू, वाटर कैनाल सिस्टम के थ्रू बाहर निकलेंगे, दूसरे स्पॉन्ज में जाएंगे और उसके एग को फर्टिलाइज कर देंगे। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो एग होता है वो पर्टिकुलर स्पॉन्ज, एक स्पॉन्ज के अंदर लेट बनता है, स्पर्म पहले ही बन जाते हैं, ठीक है। सॉरी उल्टा बोल दिया मैंने, डेवलप अर्ली। तो एग जो होता है पहले डेवलप करता है, ठीक है, स्पर्म्स बाद में डेवलप होते हैं। तो इफ इन केस जैसे मान लो इस वाले स्पॉन्जेस का एग जो है पहले डेवलप हो चुका है, लेकिन स्पर्म तो नहीं बने हैं, लेकिन अगर किसी दूसरे स्पॉन्ज के अंदर स्पर्म पहले बन चुके हैं, ठीक है, या उनका एग पहले बन चुका था, अब स्पर्म बन रहे हैं, तो वहां से स्पर्म वाटर के थ्रू आएंगे, इसको फर्टिलाइज कर देंगे। फर्टिलाइजेशन यहाँ पे कैसा होता है, इंटरनल होता है। सो इंटरनल फर्टिलाइजेशन, इसके बारे में भी, भी मैं डिस्कशन करूंगा, बट पहले आगे देख लेते हैं। प्रोटोगनस कंडीशन देखने को मिलती है, यानी कि फीमेल पार्ट का डेवलपमेंट या फीमेल एग का डेवलपमेंट पहले होता है। डेवलपमेंट कैसा है, इनडायरेक्ट है, जहां पे आपको लार्वल स्टेज देखने को मिलती है which is morphologically distinct from adult. So यहाँ पे लार्वल स्टेज होती है जो बिल्कुल अडल्ट से मॉर्फोलॉजिकली अलग होती है। नाउ इंटरनल डेवलपमेंट या इंटरनल फर्टिलाइजेशन, दो तरीके के फर्टिलाइजेशन होते हैं हमारे। एक होता है एक्सटर्नल एंड एक होता है इंटरनल। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के केस में क्या होता है, जब हमें कह सकते हो किसी मीडियम के अंदर, या इसको पहले इंटरनल समझो। इंटरनल में क्या होता है, जब fusion of gametes, fusion of gametes जो है वो कहां पे हो रहा है, इनसाइड बॉडी, ठीक है, of female, inside body of female. अब बॉडी का मतलब क्या है, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर होना। बॉडी का मतलब ऐसा नहीं कि कहीं पे भी हो जाना, जाहिर सी बात है I am talking about the female reproductive system. So अब यहाँ पे आप कहेंगे भैया यहाँ पे तो फीमेल नहीं है। हाँ यहाँ पे फीमेल नहीं है, लेकिन फ्यूजन तो बॉडी के अंदर ही हो रहा है ना, ठीक है। यहाँ पे तो बाइसेक्सुअल, इसलिए आप मेल फीमेल रेफर नहीं कर सकते हो, लेकिन फ्यूजन तो विद इन ऑर्गेनिज्म ही हो रहा है, तो इसलिए हमने क्या बोल दिया, इंटरनल फर्टिलाइजेशन। एक्सटर्नल में क्या होता है, जब fusion of gametes, fusion of gametes कहाँ पे हो, किसी मीडियम में हो, या आप सिंपली कह सकते हैं आउटसाइड द बॉडी, उसको हम क्या बोल देंगे, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन बोल देंगे। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे फिशेस में आप लोगों ने देखा है, एम्फीबियंस में आप लोगों ने देखा है कि वो जो अपने एग्स होते हैं वाटर में रिलीज कर देते हैं और स्पर्म को भी वाटर में रिलीज कर देते हैं, ठीक है, और वहीं पे अपना क्या हो जाता है, फर्टिलाइजेशन हो जाता है। सो, ऐसे केस में हम क्या कहते हैं, उसको एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। सो, बढ़ते हैं आगे की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हैं formation of ova and spermatozoa from archaeocytes, या आप कह सकते हैं अमीबोसाइट से ही आर्कियोसाइट बनता है, फिर उससे अपना क्या बनता है, ओवा और स्पर्म बनते हैं। Takes place, fertilization takes internal होता है, takes place in other sponge through water current. Zygote बनता है, लार्वा बनता है हमारा एम्फीब्लास्टुला और पेरेन्काइमुला, ठीक है, एंड वो एस्केप करता है ऑस्कुलम से और फिर अडल्ट स्पॉन्ज बना देता है। So this is the life cycle of sponge. अगर आप लोगों से कोई लार्वे का नाम पूछे तो आप याद रख सकते हैं एम्फीब्लास्टुला और पेरेन्काइमुला, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में, अब तो नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन जब मतलब मैं पुराने पेपर सॉल्व करता था, जब मैं बहुत पुराना था, नया था सॉरी, और पुराने पेपर सॉल्व कर रहा था, तो उस टाइम पे मतलब मैं देखता था कि मतलब प्रीवियस ईयर में जो नीट वाले होते थे या एम्स के पेपर होते थे, आईपीएमटी जो होता था, उसके अंदर क्या कहते हैं लार्वास के नाम भी पूछ लिया करते थे। हालांकि पिछले चार पाँच साल से मैं देख रहा हूँ, छः साल से I guess, तो उसमें ऐसे लार्वा के नाम नहीं पूछे जा रहे हैं क्योंकि एनसीईआरटी में भी मेंशन नहीं है। ओके, बट जो बड़े-बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट्स होते हैं उनके मॉड्यूल्स में सारी चीज़ देखने को मिलती है, तो पढ़ा देते हैं। एंड बाई एनी चांस अगर एग्जाम में आता है तो आप भी आंसर मार्क कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको आंसर दिए गए हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपको ऐसा लगे कि अगर फ्री में कोई चीज़ मिल रही है तो वो फालतू है, बेकार है, काम की है और उस क्वालिटी की है जो क्वालिटी के लिए शायद आप कहीं और एक लाख दो लाख रुपए दे रहे होंगे। ठीक है, कुछ एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पे, जैसे कि देख सकते हैं यूस्पॉन्जिया, तो उसके हमने जोलॉजिकल नेम भी लिखे हैं या साइंटिफिक नेम भी लिखे हैं और कॉमन नेम भी लिखे हैं। तो यूस्पॉन्जिया को हम बाथ स्पॉन्ज कहते हैं, चिलोना का हम बोरिंग स्पॉन्ज कहते हैं, एंड उसके बाद ल्यूकोसिलेना जो कि हमारा रेडियल सिमेट्री शो करता है, इसको हम लोग स्मॉलेस्ट स्पॉन्ज है, ये हमारा स्मॉलेस्ट स्पॉन्ज है। फिर स्काइफा या साइकॉन, ये भी शो करता है क्या, हमने बोला था ना कि साइकॉन एंड ल्यूकोसोलेना शो करते हैं रेडियल सिमेट्री, सो इसको हम क्या कहते हैं, स्काइफा या साइकॉन कहते हैं। यूप्लैक्टिला और वीनस फ्लावर बास्केट, ये भी काफी इंटरेस्टिंग सा स्पॉन्ज है, इसका कॉमन नेम क्या है, वीनस फ्लावर बास्केट, ठीक है। सो यूप्लैक्टिला का कॉमन नेम, तो कॉमन नेम और जो हमारे साइंटिफिक नेम्स है वो आपको याद रखने चाहिए क्योंकि एग्जाम में आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं। Now next is phylum Coelenterata. Phylum Coelenterata की अगर मैं बात करूं सो ये भी कैसे होते हैं, मोस्टली मराइन होते हैं and few fresh water, just like Porifera. Porifera के अंदर भी हम लोगों ने एक फ्रेश वाटर स्पॉन्ज के बारे में पढ़ा था, that is Spongilla. उसी तरीके से यहाँ पे भी क्या है, मोस्टली मराइन है, कुछ फ्रेश वाटर फॉर्म्स आपको देखने को मिल रही है। एग्जाम्पल के तौर पे हाइड्रा। कार्निवोरस होते हैं, कार्निवोरस यानी कि मोस्टली फीड करते हैं किसके ऊपर, एनिमल्स के ऊपर, दूसरे एनिमल्स के ऊपर। अगर उसकी बात करें जैसे कि हमारे जो स्पॉन्जेस थे तो वो दोनों तरीके से फाइटोप्लैंक्टन्स वगैरह भी कंज्यूम कर सकते हैं, फूड पार्टिकल्स का उनको वैसा सिलेक्शन नहीं है, बट ये मोस्टली कैसे होते हैं, कार्निवोरस होते हैं। यहाँ पे एक बात है कि ये ससाइल भी हो सकते हैं, फ्री स्विमिंग भी हो सकते हैं। ससाइल यानी कि ये अटैच्ड हो सकते हैं किसी सरफेस से और हो सकता है पूरी ज़िंदगी मूव ना करें, जैसे कि हाइड्रा हमेशा अटैच्ड रहता है, या हो सकता है इनकी कुछ फॉर्म्स ऐसी भी होती है जो फ्री स्विमिंग होती है, स्विम भी कर सकती हैं। Now they show करते हैं रेडियल सिमेट्री। अब कंपेयर करो, मैंने एग्जांपल भी दिया था कि जो पॉरीफेरस होते हैं वो शो करते हैं cellular level of organisation, and Coelenterata और we can say Cnidaria जो होते हैं they show क्या, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को एक्टोडर्म और एंडोडर्म लेयर देखने को मिलती है, एक्टोडर्म एंड एंडोडर्म, ये लेयर आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। एसीलोमेट एनिमल्स हैं, जाहिर सी बात है कि यहाँ पे अभी दो ही जर्म लेयर्स हैं तो अभी सीलोम की बात करेंगे नहीं हम लोग, सीलोम की बात करेंगे तीन जर्म लेयर्स के बाद, बट सीलोम तो वैसे यहाँ पे एब्सेंट होती है। डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन, दो जर्म लेयर्स और उन दोनों के बीच में एक हमारा जिलेटिनस मटेरियल होता है जिसको हम कहते हैं मीजोग्लिया। तो अभी तक मेरे को लगता नहीं कि कोई कंफ्यूजन होगा, क्योंकि अगर रेडियल सिमेट्री की बात करूं तो उसके बारे में भी पहले बता दिया था जब हम पढ़ रहे थे सिमेट्री कि नाइडेरिया और सिलेंट्रेट्स में देखने को मिलती है। टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करूं तो ये भी पहले बता दिया था। डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन यानी कि दो जर्म लेयर्स की बात करें तो ये भी पहले बता दिया था। तो अभी तक सारे पॉइंट्स काफी आसान रहे हैं आप लोगों के लिए। सवाल यह है कि इसको हम सीलेंट्रेटा और नाइडेरिया क्यों कहते हैं, है ना।
उस सवाल को भी जरा दूर कर देते हैं। बट इनका एक्सोस्केलेटन जो होता है किसका बना होता है? कैल्शियम कार्बोनेट्स का। कोरल्स में देखने को मिलता है एंड जरूरी नहीं है कि हर केस में एक्सोस्केलेटन कैल्शियम कार्बोनेट का बना हो। अब बात, पहला क्वेश्चन था कि इसको हम नाइडेरिया क्यों कहते हैं। नाइडेरिया कहने का एक रीजन है कि इसके अंदर एक सेल देखने को मिलता है, दैट इज नीडोब्लास्ट और नीडोसाइट। नीडोसाइट्स के अंदर होते हैं स्टिंगिंग कैप्सूल्स, जिसको हम कहते हैं निमेटोसाइट्स। अब इसके बारे में बात करते हैं। Present on tentacles and body, तो ये कहां पे प्रेजेंट है? टेंटेकल्स वगैरह पे प्रेजेंट है और बॉडी के वगैरह पे प्रेजेंट होते हैं, which are used for anchorage, defence and for capture of prey. So defence के लिए भी यूज करते हैं, प्रे को कैप्चर करने के लिए भी यूज करते हैं एंड एंकरेज के लिए, किसी चीज को अटैच करने के लिए, अटैच होने के लिए भी यूज करते हैं। सो, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे, ये जो आप लोगों को सेल दिख रहा है, this is what, this is cnidoblast और नीडोसाइट। इसके अंदर आप लोगों को ना कॉइल्ड होकर के ना देखो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है और इसके ऊपर लगे होते हैं कांटे। So this is the stinging capsule जिसको हम कहते हैं निमेटोसाइट। खास बात क्या है कि जो निमेटोसाइट है इसके अंदर होता है, या कह सकते हो नीडोसाइट या नीडोब्लास्ट जो होते हैं हमारे, इसके अंदर होता है न्यूरोटॉक्सिन। तो अगर ये आपको लग जाए तो उस केस में क्या कहते हैं आप बेसिकली आपका नर्वस सिस्टम जो है डैमेज हो सकता है। ठीक है, मैंने यहाँ पे एक वीडियो लगाई थी I guess छोटी सी, इसको अगर हम चाहें तो देख सकते हैं। मैंने ये मतलब मेरी नहीं है, मैंने भी कहीं से देखी थी, I guess YouTube पे ही देखी थी, तो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि ये देख लो, ये हमारा क्या है, नीडोसाइट और नीडोब्लास्ट है। ठीक है, और आप लोगों को भी दो क्या कहते हैं हम वो दिखाएंगे बेसिकली जो हमारे हाइड्रास या ऐसा कह सकते हो जो नाइडेरियंस होते हैं उनको आपस में लड़ते हुए दिखाएंगे, तो किस तरीके से अपने टेंटेकल्स का यूज़ करते हैं वो और नीडोसाइट्स का यूज़ करते हैं, तो आपको पता लग जाएगा। अभी थोड़ा सा मेरे को आगे जाना पड़ेगा। ये देखो, ये जो सेल्स आप लोगों को दिख रहे हैं ना, these are cnidocytes और we can say cnidoblast. So इसके अंदर से आप लोगों को ये देखो, ये निकल रहा है स्टिंगिंग कैप्सूल, तो this stinging capsule is nematocyst. ठीक है, इसको हम कहते हैं निमेटोसिस्ट। ये जो व्हाइट व्हाइट आप लोगों को बॉल लाइक सेल्स दिख रहे हैं, these are cnidoblast. तो जब आपस में इनके आसपास कोई वो आता है, क्या कहते हैं, प्रे आता है या कोई दूसरा मतलब नाइडेरिया आता है, तो ये अपने क्या करते हैं, नीडोब्लास्ट को देखो रप्चर करके इन्होंने क्या निकाल रखा है, उसके अंदर से निमेटोसिस्ट निकाल रखा है। ठीक है, तो ये काफी मतलब यूजफुल होता है इनके लिए फॉर डिफेंस या कैप्चर ऑफ प्रे और मतलब अटैचमेंट। अब ये तो हमें पता लग गया कि इनको हम नीडोब्लास्ट क्यों कहते हैं। दूसरा सवाल हमारे दिमाग में जो आता है दैट इज कि why we call them सीलेंट्रेट्स। अब जैसे कि स्पॉन्जोसील था, मतलब स्पॉन्जेस की बॉडी के अंदर सेंट्रल कैविटी को हम लोगों ने क्या बोला था, स्पॉन्जोसील बोला था। उसी तरीके से इनकी बॉडी के अंदर भी हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, एक सेंट्रल कैविटी देखने को मिलती है। और उस सेंट्रल कैविटी को हम क्या बोलते हैं, सीलेंट्रियोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सीलेंट्रियोन। एंड ये जो सेंट्रल कैविटी होती है इसको हम कहते हैं गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। इस कैविटी को हम कहते हैं, सीलेंट्रियोन जो है it is basically a gastrovascular cavity. अब दो शब्द यहाँ पे आ रहे हैं, गैस्ट्रो और वैस्कुलर। गैस्ट्रो वर्ड से आपके दिमाग में आना चाहिए गैस्ट्रिक जूसेस, गैस्ट्रिक जूसेस से आपके दिमाग में आना चाहिए डाइजेशन। तो इस कैविटी के अंदर फूड का डाइजेशन होता है, which is a very obvious thing. <clears throat> यहां पे आपको सिंगल ओपनिंग दिखती है for mouth as well as for anus. Single opening जब होती है तो उस प्लान को हम क्या कहते हैं, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान। ठीक है, तो यहां पे आपको क्या देखने को मिलता है, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान। चलो एक बारी देख लेते हैं, थोड़ा सीक्वेंस में पढ़ते हैं चीजों को। लार्ज सेंट्रल कैविटी देखने को मिलती है आप लोगों को, जिसको हम कहते हैं सीलेंट्रॉन। सिंगल अपर्चर होता है और हाइपोस्टोम, जो ऊपर वाला पोर्शन होता है उसको हम क्या कहते हैं, हाइपोस्टोम कहते हैं। तो वहां पे सिंगल अपर्चर होता है, दैट इज माउथ, और आप उसको एनएस कह सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे डाइजेस्टिव सिस्टम इनकम्प्लीट है क्योंकि यहाँ पे सिंगल ओपनिंग है। अगर दो ओपनिंग होती तो डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा होता है, कंप्लीट होता है। तो ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान यहाँ पे देखने को मिलता है। ठीक है, दूसरी बात, इसकी जो लार्ज सेंट्रल कैविटी है उसको हम कहते हैं गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। The reason is कि वहां पे डाइजेशन होता है फूड का, और साथ ही साथ वहां पे जो डाइजेस्टेड फूड होता है उसको एब्जॉर्ब या ट्रांसपोर्ट वगैरह भी किया जाता है। तो इस वजह से गैस्ट्रो और वैस्कुलर, वैस्कुलर सिस्टम का काम क्या होता है, हमारी ब्लड बॉडी के अंदर वैस्कुलर सिस्टम क्या है, ब्लड है, ब्लड वैस्कुलर सिस्टम चीजों को ट्रांसपोर्ट करता है, तो वो कैविटी चीजों को ट्रांसपोर्ट करने में भी हेल्प करती है। ओके, ये देखिए डाइजेशन जो होता है यहाँ पे कैसा होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर भी होता है एज वेल एज इंट्रा सेलुलर भी होता है। एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन सीलियंटेरॉन में होता है, मेरे को स्पेलिंग गलत कर देता हूँ मैं बार बार, देख लूं मैं, हाँ सीलियंटेरॉन में होता है। एंड इंट्रासेलुलर डाइजेशन जो होता है वो बेसिकली सेल्स वगैरह के अंदर देखने को मिलता है, विद इन सेल। तो यहाँ पे डाइजेशन दोनों तरीके से होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रासेलुलर दोनों तरीके से। हमारा जो स्पोरीफेरस है उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ कैसा था, इंट्रासेलुलर था। ओके, माउथ सर्व करता है बोथ पर्पस, यानी कि वो मतलब फूड लेने के लिए भी और बाहर निकालने के लिए भी। अच्छा, सीलेंटेरॉन जो होता है responsible for distribution of food besides partially digesting it. तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फूड भी कर रहा है, डाइजेशन भी कर रहा है, इसलिए क्या बोला गया, गैस्ट्रोवैस्कुलर। ये मैं आपको पहले ही बता चुका था। ओके, चलो जी, सो डुअल रोल है, that's why it is named as gastrovascular cavity और सीलेंटेरॉन। मुझे नहीं लगता कि कुछ कुछ टीचर्स जो होते हैं इन पॉइंट्स के ऊपर फोकस करते हैं, मतलब फिर हमें ना चीज़ें ना रटनी पड़ती है। हम कहते हैं कि बायो को रटना पड़ता है, रटना पड़ता है। अब आपको पता है गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी क्यों बोल रहे हैं, इस रीजन से बोल रहे हैं। कभी-कभी हम लोगों को एज अ स्टूडेंट बहुत छोटी-छोटी चीज़ें भी समझ में नहीं आती हैं। और मैं अपना एग्जाम्पल दूंगा तो मैं जब पढ़ रहा था तो मेरे दिमाग में भी एकदम से नहीं आया था कि यार गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी बोल रहे हैं हम, ठीक है, बट क्यों? इलेवेंथ क्लास में नए नए आए थे ना, तो गैस्ट्रो को रिलेट कर सकता थे, लेकिन उस टाइम पे दिमाग इतना काम नहीं करता, तो टीचर को एक हिंट देना होता है। सो हमारे मतलब एक्स थे पर्सन, उन्होंने बोला इसको गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी कहते हैं, ठीक है। और कभी-कभी ऐसा होता है ना कि जब आप नई नई चीज़ें कर रहे हो ना, तो आपको एक तो पहली बात सारी चीज़ें ध्यान में जा, दिमाग में जाती नहीं है, एंड जाती हैं तो कभी-कभी आप उस डाउट को दिमाग से निकाल देते हो, या मतलब होता है ना कि तुम्हें होता है कि पूछूंगा पूछूंगा, लेकिन और चीज़ें आ जाती हैं, फिर तुम भूल जाते हो। बाद में जब पढ़ते हो तो फिर से याद आता है, फिर उसके बाद पूछते हो तो, तो भी ढंग से आंसर नहीं मिलता कि पूछा चलो ठीक है पूछ भी लिया तो ढंग से आंसर नहीं मिला, क्योंकि एक्स पर्सन को नहीं पता होता है कि एक्चुअल रीजन क्या है, ठीक है। तो मैं ऐसा सबके लिए नहीं कह रहा कि they are very good teachers, but कभी-कभी लाइफ में ऐसा हो जाता है कि हम लोगों के भाग्य अच्छे नहीं होते हैं। सो कोई बात नहीं, बट गैस्ट्रोवैस्कुलर कहने का रीज़न आप लोगों को अब पता लग गया है। सो उम्मीद करते हैं कि अब आप इस कैविटी का नाम नहीं भूलेंगे और इस कैविटी का फंक्शन हमेशा याद रहेगा। ओके, चलिए, सीलेंट्रेट्स कैसे होते हैं? कार्निवोर्स होते हैं, आपको पहले ही बता चुके हैं हम लोग। रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन यहाँ पे भी किसके थ्रू होता है? जनरल बॉडी डिफ्यूजन के थ्रू होता है, जस्ट लाइक पॉरीफेरस। कोई स्पेशल यहाँ पे ऑर्गन वगैरह कुछ नहीं है। एक्सक्रीटरी मैटर अमोनिया है, जस्ट लाइक पॉरीफेरस। देखो मोस्टली एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म अगर होंगे तो उसके अंदर एक्सक्रीटरी मैटर अमोनिया ही होगा, क्योंकि अमोनिया एक हाईली टॉक्सिक सब्सटेंस है और उस टॉक्सिक सब्सटेंस को एलिमिनेट करने के लिए वाटर का रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होता है। तो वो हमारा क्या कहलाता है, सॉरी वो हमारा एक्वेटिक एनिमल्स के अंदर मोस्टली अमोनिया ही हम लोगों को वेस्ट प्रोडक्ट देखने को मिलता है, ठीक है। ओके, बहुत बढ़िया। बढ़ते आगे की तरफ। नर्वस सिस्टम जो है वो कैसा है? डिफ्यूज टाइप का है एंड कंसिस्ट करता है नॉन पोलर न्यूरॉन्स। अब आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि भैया ये नॉन पोलर न्यूरॉन्स क्या होते हैं, ठीक है। तो सोचिए जरा क्या होंगे, आंसर करिए। माना कि इस वीडियो का प्रीमियर हो रहा है, लेकिन चैट सेक्शन में तो आंसर कर ही सकते हो ना। और ऐसा तो है नहीं कि अगर जब प्रीमियर होगा तो मैं बस बैठे रहूंगा, मेरी भी नज़र पड़ जाएगी, तो मैं भी देखूंगा कि मैंने बच्चों से पूछा था कि नॉन पोलर न्यूरॉन्स का क्या मतलब बेसिकली मतलब होता है, तो मैं जानना चाहूँगा, ठीक है। तो चैट सेक्शन में आंसर करिए, देखते हैं हम क्या आंसर आते हैं। बट अभी बेसिक बात, मतलब तुम आंसर करो तब तक मैं थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ।
तो यहाँ पे बॉडी के अंदर ऐसा कुछ खास चीजें नहीं है। जो न्यूरॉन्स हैं उसका एक नेट बना हुआ है। आप बॉडी को अगर देखोगे तो आपको यहाँ पे एक नेट सा, जिसके साथ मतलब बैडमिंटन कभी आप लोगों ने खेला होगा, ठीक है, कभी वॉलीबॉल खेला होगा, तो जैसे उसमें नेट होते हैं उसी तरीके से बॉडी के अंदर न्यूरॉन्स का नेट बना हुआ है। ओके, अच्छा, ये इंपॉर्टेंट है, इसको समझाने के बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कि नॉन पोलर न्यूरॉन्स क्या होते हैं। सीलेंट्रेट्स जो होते हैं उनकी दो बॉडी फॉर्म्स देखने को मिलती है, सब में नहीं, कुछ कुछ में दो फॉर्म्स देखने को मिलती हैं, इसलिए इसको हम डायमॉर्फिक भी बोलते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एक फॉर्म होती है पॉलिप और एक फॉर्म होती है मेड्यूसा। पॉलिप जो होती है हमारी, ये सिसाइल फॉर्म है, यानी कि मूव नहीं कर सकती है। पॉलिप जो है it is sessile form और ये मूव नहीं कर सकती है। कैसी होती है? सिलेंड्रिकल होती है। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, थोड़ी ऑलमोस्ट सिलेंड्रिकल सी है। इसके टेंटेकल्स जो होते हैं वो अपर की तरफ होते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है माउथ एंड टेंटेकल्स जो होते हैं डायरेक्टेड अपवर्ड्स। सो माउथ ऊपर की तरफ है, ठीक है, और टेंटेकल्स भी ऊपर की तरफ है। मे बी सॉलिटरी और कॉलोनियल, अकेले भी रह सकता है एंड कॉलोनीज में भी रह सकती हैं पॉलिप वाली फॉर्म। अच्छा, दूसरी बात, यहां पे अगर बात करें मेड्यूसा, मेड्यूसा जो होता है कैसा है, एक तरीके से देखोगे तो पॉलिप फॉर्म का उल्टा ही है, पूरा उल्टा है। शेप भी देखोगे तो उल्टी है। इसका माउथ और टेंटेकल्स कहाँ पे है? नीचे की तरफ है, ठीक है। सो अम्ब्रेला शेप्ड होता है एंड फ्री स्विमिंग। ये हमारे पॉलिप की तरह ऐसा नहीं कि सिसाइल है, जुड़ा हुआ है जमीन से, फ्री स्विमिंग है, कहीं पे भी स्विम करके जा सकता है, हमेशा अकेले ही रहता है, सॉलिटरी है। माउथ एंड टेंटेकल्स कहाँ पे है? लोअर साइड पे है, डाउनवर्ड है। एंड ये एक सेक्सुअल फॉर्म है। सेक्सुअल फॉर्म मतलब कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स या कुछ कुछ इंडिविजुअल्स सीलेंट्रेटा के अंदर या कह सकते हो नाइडेरिया के अंदर ऐसे होते हैं जिनके अंदर इन दोनों फॉर्म्स के बीच में ऑल्टरनेशन होता है। देखो, आपको या तो पॉलीफॉर्म देखने को मिलेगी या तो आपको मेड्यूसा फॉर्म देखने को मिलेगी, लेकिन कुछ कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो अपनी लाइफ में इन दोनों फॉर्म्स को शो करते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल है ओबेलिया और फाइसेलिया। सो ओबेलिया और फाइसेलिया के अंदर हम लोगों को देखने को मिलता है ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, जिसको हम कहते हैं metagenesis. Now what is metagenesis? In organisms के अंदर एक एग्जिस्ट करती है सेक्सुअल फॉर्म, दैट इज हमारा मेड्यूसा, ठीक है। सो ये मेड्यूसा जो होता है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से प्रोड्यूस करता है पॉलिप, एंड पॉलिप जो होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से प्रोड्यूस करता है क्या, वापस से मेड्यूसा। सो ये जो है, ठीक है, ये हम लोगों को देखने को मिलता है किसके अंदर, ओबेलिया के अंदर और फाइसेलिया के अंदर। यहाँ पे क्या हो रही है, जनरेशन ऑल्टरनेट कर रही है। पहले एसेक्सुअल जनरेशन थी, फिर सेक्सुअल आई है, पहले सेक्सुअल थी फिर एसेक्सुअल आई, बट ऑल्टरनेट कर रही है। सेक्सुअल फॉर्म जो होती है गैमेट्स को फ्यूज करके अपना ये बना देते हैं पॉलिप, पॉलिप्स जो होते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू क्या बना देते हैं, मेड्यूसा बना देते हैं।
एंड नीचे यहाँ पे एक और लाइन लिखी होगी, अगर आप देखेंगे तो metagenesis is absent in Hydra, Adamsia और ऑरेलिया। ठीक है, ऑरेलिया इज बेसिकली अपना जेलीफिश। तो अब यहाँ पे भी एग्जांपल मैं दे सकता हूँ, हाइड्रा जो है हमेशा पॉलीफॉर्म में एग्जिस्ट करता है और ऑरेलिया जो है हमेशा एग्जिस्ट करता है इन मेड्यूसा फॉर्म। तो ये सारी बातें काफ़ी ज़रूरी हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हम लोगों को छोटी-छोटी बातें जब पता रहेंगी तो हमको चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आती हैं। ये एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बारी आया हुआ है मेटाजेनेसिस के ऊपर कि क्या होता है metagenesis, alternation of generation. Medusa कैसे बनाता है पॉलिप को? सेक्सुअली बनाता है। पॉलिप कैसे बनाता है मेड्यूसा को? तो एसेक्सुअली बनाता है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, ठीक है, इसको देखो। ओके चलो, अब रिप्रोडक्शन जैसे कि यहाँ पे बोला गया asexual by budding, sexual by gamete formation. Development कैसा होता है? इनडायरेक्ट, और यहाँ पे भी लार्वल स्टेजेस देखने को मिलती हैं जस्ट लाइक हमारे पॉलीफेरस की तरह। तो यहाँ पे एग्जांपल है हाइड्रा हो गया, देखो फ्लेश वाटर पॉलिप भी लिखा हुआ है, ओबिलिया जो कि मेटाजेनेसिस में एग्जिस्ट कर रहा था, पेनेंटुला, पेनेंटुला का कॉमन नेम जो है इसको हम सी पेन कहते हैं। कॉमन नेम और उसके साइंटिफिक नेम के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। मेरे को याद है कि ये मतलब मैंने क्वेश्चन देख रखे हैं ये, सो आपको कॉमन नेम और साइंटिफिक नेम दोनों याद रखने पड़ेंगे। पेनेंटुला जो होता है उसको हम सी पेन कहते हैं, याद रखना। ओके, एंड उसके बाद फाइसेलिया, इसको पोर्टुगीज ऑफ मैन वॉर बोलते हैं। उसका एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा रीजन है, मेरे को कमेंट सेक्शन में ढूंढ के जरूर बताना कि why Physalia is known as Portuguese of man war. फिर ग्रोगोनिया, इसको हम सी फैन कहते हैं, एडमसिया, इसको हम सी एनिमन कहते हैं, एंड ऑरिलिया इज जेलीफिश जो कि आप देख सकते हैं मेड्यूसा फॉर्म में एग्जिस्ट करती है। अब बात करते हैं किसके बारे में कि नॉन पोलर न्यूरॉन्स क्या होते हैं। देखो आप लोगों ने क्लास टेंथ में कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन पढ़ा है, वहां पे हम लोग क्या देखते हैं कि डेंड्राइट्स जो है इंपल्स रिसीव करते हैं, वो जाती है एक्सॉन पे और एक्सॉन से फिर नेक्स्ट न्यूरॉन पे जाती है। यानी कि अगर एक एक्सॉन की बात करें तो डेंड्राइट पे इंपल्स आती है और एक्सॉन से निकलती है। हाइड्रा के अंदर जो या नाइडेरियंस के अंदर ये जो न्यूरॉन्स वगैरह होते हैं, दे आर नॉट, मतलब they don't have well developed dendrite and axons. So यहाँ पे इंपल्स जो होती है ना हर एक डायरेक्शन में रेडिएट करती है, हर एक डायरेक्शन में। ओके, ऐसा नहीं है कि एक्सॉन से आ रही है डेंड्राइट पे जाएगी, क्योंकि वो वेल डेवलप है नहीं, वेल कोई स्पेसिफाइड है नहीं कि कौन सा पार्ट डेंड्राइट है कौन सा पार्ट एक्सॉन है। तो न्यूरॉन्स इतने अच्छे तरीके से डेवलप नहीं है, तो जब एक्सॉन से इंपल्स वगैरह आती है सो हर एक डायरेक्शन में रेडिएट करती रहती है। ओके, नाउ नेक्स्ट हमारा जो फाइलम है दैट इज टीनोफोरा। छोटा सा फाइलम है, इसको फटाक से कवर कर लेते हैं।
टीनोफोरा, टीनो का मतलब क्या होता है या टेसिस, that means comb, and phora phora word लिया गया है फेरो से, जिसका मतलब टू कैरी, तो कॉम्ब टू कैरी। तो इनकी बॉडी पे आप लोगों को कॉम्ब जैसा स्ट्रक्चर बनता हुआ आपको देखने को मिलेगा। That's why they are called Ctenophora. Combs C present होती हैं इनकी बॉडी के ऊपर, तो कॉम्ब बियरिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, तो that's why they are called Ctenophora, और उनको हम कॉम्ब प्लेट्स भी कहते हैं या सी वॉलनट्स भी कहते हैं। ठीक है, सो चलो जी, सो सी गूसबेरीज कहते हैं इनको, कॉम्ब जेलिस या सी वॉलनट्स, अलग अलग इनके नाम है। एक्सक्लूसिवली मराइन है, there is no fresh water form. ठीक है, बायोल्यूमिनेंस शो करते हैं, this is the unique property, एक यूनिक भी नहीं कहूंगा बट एक करेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है, क्योंकि बायोल्यूमिनेंस और भी फॉर्म्स शो करती हैं, बट हम लोगों से यूजुअली पूछा जाता है कि कौन सा फाइलम जो है वो मेनली एग्जिबिट करता है बायोल्यूमिनेंस, तो उसकी ऑलमोस्ट सारी फॉर्म्स जो हैं बायोल्यूमिनेंस एग्जिस्ट, अ, शो करती हैं। बायोल्यूमिनेंस मतलब कि लाइट प्रोड्यूस करने की पावर होती है इनके पास। ठीक है, बॉडी कैसी है? ट्रांसपेरेंट है। बेसिक कुछ पॉइंट्स जो हैं जो हम लोगों को याद है मैं खुद ही लिख देता हूँ कि डिप्लोब्लास्टिक यानी कि ectoderm and endoderm, okay, tissue level of organisation ये भी मेरे को पता है, खुद ही मैं लिख देता हूँ। टिश्यू लेवल के बाद क्या था हमारा, और कोई यहाँ पे भी हम लोगों को ब्लाइंड सेक प्लान देखने को मिलता है, एंड यहाँ पे भी हम लोगों को रेडियल सिमेट्री देखने को मिलती है। सो मोस्टली इसके जो पॉइंट्स होते हैं they are similar to hydra. अभी मैं आगे डाइजेशन की बात भी करूंगा। डाइजेशन भी जो होता है हमारा इन केस ऑफ कॉम्प्लेट्स वो कैसा होता है, intracellular as well as extracellular, just like hydra और नाइडेरिया। डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म है with tissue grade of organisation, जो कि मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। Locomotion takes place by presence of 8 ciliary comb plates on the body surface. तो यहाँ पे इनकी बॉडी सरफेस के ऊपर कॉम्प्लेट्स होती हैं, उनके ऊपर सीलिया प्रेजेंट होता है और उसकी हेल्प से ही क्या करते हैं, लोकोमोशन ये लोग करते हैं। डाइजेशन देखो, just like Cnidaria, both extracellular and intracellular. Respiration and excretion भी हमारा कैसे होता है, उसकी तरह ही डिफ्यूजन से ही होता है। So skeletal excretory respiratory systems absent है, all things takes place via diffusion. Now carnivorous होते हैं, लॉन्ग सॉलिड टेंटेकल्स प्रेजेंट होते हैं एंड वो टेंटेकल्स वगैरह जो होते हैं बेसिकली कैप्चर वगैरह करने में हेल्प करते हैं किसी भी प्रे को। Special type of cells present होते हैं किसके ऊपर, टेंटेकल्स के ऊपर, उसको हम कहते हैं लासो सेल्स और कोलोब्लास्ट, जो हेल्प करते हैं कैचिंग ऑफ प्रे। तो जैसे कि हमारा नीडोब्लास्ट था इन केस ऑफ नाइडेरिया, यहाँ पे हमारे लासो सेल्स और कोलोब्लास्ट प्रेजेंट होते हैं जो कैप्चर करने में हेल्प करते हैं किसको, प्रे को। बाकी कॉम्प्लेट्स प्रेजेंट है जिसके ऊपर सीलिया है, उन सीलिया की हेल्प से ये मूव करते हैं।
ठीक है, sexes are not separate, that means they are bisexual. But हम बाइसेक्सुअल टर्म जो होते हैं मोस्टली एनिमल्स के लिए यूज नहीं करते हैं, हम कहते हैं क्या, हर्माफ्रोडाइट। ठीक है, रिप्रोडक्शन कैसे होता है, बाय सेक्सुअल मीन्स होता है। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल, दैट मीन्स कि यहाँ पे fusion of male and female gamete, male and female gamete जो होता है वो कहाँ पे होता है, एक्सटर्नल, आउटसाइड द बॉडी। और अब आउटसाइड द बॉडी क्या प्रेजेंट है, वो तो वाटर ही प्रेजेंट है, तो वाटर में होता है, एक्सटर्नल मीडियम में। ठीक है जी। लाइफ साइकिल फ्री लिविंग, यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलता है, काइडिपिड लार्वल स्टेज देखने को मिलती है। नाम याद रखोगे लार्वा का ठीक है, नहीं रखोगे तो भी ठीक है, क्योंकि लार्वा नेम्स आजकल पूछना थोड़े से कम कर दिए हैं, बट अगर आप चाहते हैं तो याद रख सकते हैं। सो हम लोगों ने इसमें क्या क्या पॉइंट्स पढ़े हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, sea gooseberries, comb jelly, sea walnuts वगैरह कहते हैं। मेनली मराइन ही होता है, फ्रेश वाटर होता नहीं है। बायोल्यूमिनेंस शो करता है, बॉडी सॉफ्ट है, ट्रांसपेरेंट है, जेली की तरह। Okay, diploblastic tissue level of organisation, blind sac body plan, radial symmetry, and उसके बाद लोकोमोशन किसकी हेल्प से होता है, सिलेरी कॉम्प्लेक्स की हेल्प से होता है। Digestion just like hydra, intercellular as well, as well as extracellular. फिर उसके बाद रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन कैसे होता है हमारा, बेसिकली डिफ्यूजन के थ्रू। कार्निवोरस होते हैं, special type of cells present होते हैं टेंटिकल्स के ऊपर, जिसको हम कहते हैं लासो सेल्स और कोलोब्लास्ट, वो हेल्प करते हैं प्रे को कैप्चर करने में। सेक्सेस सेपरेट नहीं है, हर्माफ्रोडाइट है। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, एक हमें इनडायरेक्ट लार्वल स्टेज देखने को मिलती है। एंड लार्वे का नाम क्या है, काइडिपिड लार्वे। ओके, चलो जी, नेक्स्ट हमारा फाइलम है प्लेटीहेलमिन्थिस। सो अब इस वाले फाइलम को स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं।
ठीक है जी। सो प्लेटीहेलमिन्थीस जो होते हैं हमारे, वो कैसे होते हैं, डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं, यानी कि इनकी बॉडी जो है वो कैसी होती है, चपटी होती है। डोर्सल और वेंट्रल साइड ऑफ बॉडी को पता लगाने का एक सिंपल सा तरीका है। देखो यहाँ पे आपकी आईज है, आपकी आईज जिस साइड देखती है, मतलब जिस, मतलब जिस तरफ आप देख रहे हैं, कह सकते हैं आपकी आईज सरफेस को फेस कर रही है। अगर आपकी आईज सरफेस को फेस कर रही है, आपका माउथ वाला पोर्शन सरफेस को फेस कर रहा है, तो ये वाली साइड जो है आपकी वो कैसी होगी, वेंट्रल होगी। ठीक है, बस सिंपल सा लॉजिक है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। आपका फेस जिस तरफ है, या अगर आपका फेस सरफेस की तरफ है, ठीक है, जैसे आप कोई भी पोजीशन में आते हो, अगर जैसे इस पोजीशन में आओगे तो फेस सरफेस की तरफ होगा, इस पोजीशन में आओगे तो भी फेस सरफेस की तरफ होगा। जो फेस आपका सरफेस की तरफ होता है उसको हम कहते हैं ventral side of the body. अब जैसे बैक की बात करो तो बैक मेरी सरफेस की तरफ थोड़ी ना है, मतलब मैं अगर बेंड होऊँगा तो बैक तो मेरी अवे फ्रॉम सरफेस हो रही है, ठीक है।
तो मैं बस ये कहना चाह रहा हूं कि जब आप जिस साइड से सरफेस को देख सकते हो वो साइड कौन सी होती है, वेंट्रल होती है। जिस साइड फेस होता है वो साइड वेंट्रल सरफेस होती है। अब बहुत सारे लोग ना मतलब इस वीडियो को जो देख रहे हैं वो बोलेंगे कि यार नहीं यार तो बच्चों को गलत पढ़ा रहा है। मैं बस एक याद करने का सिंपल सा तरीका बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि इसमें ना बहुत सारे लॉजिक लगाएंगे कि फ्रॉक्स जो होते हैं, फ्रॉक की तो आंखें ऊपर की तरफ होती है, यहाँ पे उसको तो सरफेस का वो दिखता नहीं होगा, बट उसका जो मतलब फेस वाला पोर्शन है, जो माउथ वाला पोर्शन है, it do faces the surface, वो सामने की तरफ सरफेस को फेस, फेस करता है, ठीक है। तो सामने वाली साइड जो सरफेस को फेस कर रही है that is the ventral side her case में, और ये सही मिलेगा आपको, ठीक है। सो फ्लैटवर्म्स होते हैं, डॉर्सोवेंट्रली फ्लैटन, यानी इनकी बॉडी आगे पीछे से चपटी होती है, ठीक है। मोस्टली कैसे होते हैं, एंडोपैरासाइट्स, यानी कि बॉडी के अंदर पैरासाइट्स होते हैं, किसी ऑर्गेनिज्म की बॉडी से न्यूट्रिशन सक कर रहे होते हैं। कुछ फ्री लिविंग भी होते हैं जैसे कि प्लेनेरिया। तो प्लेनेरिया जो है हमारा वो कैसा है, फ्री लिविंग है, ठीक है जी। बायलेटरल सिमेट्रिकल होते हैं। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम लेवल देखने को मिलता है। अच्छा, अभी तक हम लोगों को बायलेटरल सिमेट्री देखने को नहीं मिल रही थी, यहाँ पे हम लोगों को बायलेटरल सिमेट्री भी देखने को मिलती है, यानी कि इक्वल हाफ्स में बॉडी यहाँ पे डिवाइड हो सकती है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ वन एक्सेस के थ्रू या सिंगल एक्सेस के थ्रू। ओके, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब कि तीन germ layer, germ layers, ectoderm, mesoderm, endoderm, तीन जर्म लेयर्स यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिलती है। ओके, बहुत बढ़िया। अच्छा, लोकोमोटरी ऑर्गन्स इसके अंदर एब्सेंट होते हैं, लॉजिकल भी है क्योंकि मोस्टली कैसे है, एंडोपैरासाइट, बॉडी के अंदर पैरासाइट्स होते हैं, तो लोकोमोशन वगैरह ये कुछ खास करते हैं नहीं। हाँ, एडहेसिव ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि सकर्स हो गए, हुक्स हो गए, प्रेजेंट होते हैं किसके अंदर, पैरासिटिक फॉर्म के अंदर, ताकि वो सकर्स की हेल्प से बॉडी से न्यूट्रिशन को सक कर सके और हुक्स की हेल्प से जो ऑर्गेनिज्म है उसकी बॉडी के अंदर फंस सके, उसके टिश्यू के अंदर फंस सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हुक्स आपको दिख रहे हैं और साइड में आप लोगों को सकर्स दिख रहे हैं। तो hooks and suckers are present. Cuticle thick होता है इनकी बॉडी के ऊपर, जो प्रोटेक्ट करता है the parasite from digestive enzymes. Thick cuticle mostly parasitic forms के अंदर ही देखने को मिलता है। Muscles in body wall are mesodermal, muscles का ओरिजिन जो है मीजोडर्मल है। Below epidermis longitudinal and circular muscles, oblique muscles are present. ये इंपॉर्टेंट नहीं है, नॉट इंपॉर्टेंट, इसको यहाँ से हटा दो, ठीक है। बस अभी पैरासिटिक फॉर्म्स के ऊपर फोकस करो। यहाँ पे भी अगर आप लोगों को देखेगा तो साफ साफ हुक्स दिख रहे हैं आप लोगों को, सकर्स दिख रहे हैं। इंटरनल बॉडी टिश्यू से ये अपना हुक्स के थ्रू अटक जाते हैं और सकर्स के थ्रू न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करते हैं। ओके, एसिलोमेट ट्रिप्लोब्लास्टिक है, लेकिन यहाँ पे सीलोम देखने को नहीं मिलता। दैट मीन्स कि देयर इज नो स्पेस या no cavity between body wall and gut wall. Ectoderm और मीजोडर्म एंडोडर्म के बीच में कोई भी कैविटी नहीं है।
डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा है? इनकम्प्लीट है, blind sac body plan, that means कि सिंगल ओपनिंग है। कुछ कुछ केसेस में हम लोगों को कंप्लीट भी मिलता है, माउथ और एनस भी मिलता है, बट मोस्टली क्या है कि यहाँ पे ये पैरासाइट्स होते हैं और पैरासाइट्स हैं तो इनके पास जो न्यूट्रिशन जाता है वो डाइजेस्टेड ही जाता है। तो डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट्स को बॉडी से मतलब निकालने की जरूरत पड़ती नहीं है, इनको डाइजेस्ट करने की जरूरत पड़ती नहीं है, तो बॉडी के अंदर इनमें डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं होता, ठीक है। Tapeworm digestive system is completely absent. क्यों? क्योंकि पैरासाइट है, डाइजेस्टिव सिस्टम की जरूरत ही नहीं है। एब्जॉर्ब करते हैं न्यूट्रिएंट्स किसके थ्रू? होस्ट के through, directly through their body surface. Suckers इनके पास प्रेजेंट है, उसके थ्रू होस्ट से न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। Skeleton, respiratory and circulatory systems सब एब्सेंट है। देखो अब बोल रहे हैं, आप बोलोगे भैया आपने कहा था कि organ and organ system present, organ present है। ऑर्गन सिस्टम में चलो ठीक है, मैंने मान लिया कि स्केलेटल नहीं है, रेस्पिरेटरी नहीं है, सर्कुलेटरी नहीं है, लेकिन कुछ कुछ जैसे कि मतलब मान लो कि एक तरह से एक्सक्रीटर सिस्टम वगैरह, एक्सक्रीशन के लिए चीज़ें वगैरह प्रेजेंट होती हैं। सो कुछ कुछ ऑर्गन्स थोड़े वेल डेवलप्ड होते हैं। हालांकि मैं प्लेटीहेलमिन्थस को प्रेफर करता हूँ ये बोलना कि organ level of organisation he show करता है। Organ system level of organisation जो है हमारा वो कहीं ना कहीं एस्केलमिन्थीस से स्टार्ट होता है। ओके, रेस्पायर करते हैं किसके थ्रू? बॉडी सरफेस के through. Anaerobic respiration is found in internal parasites like Taenia. So internal parasites जो होते हैं जैसे कि टीनिया सोलियम, उसके अंदर हम लोगों को एनारोबिक रेस्पिरेशन देखने को मिलता है। एंड एनारोबिक क्यों? बॉडी के अंदर रहते हैं, ऑक्सीजन पहुंच नहीं पाती है वहां तक, तो प्रेफर करते हैं एनारोबिकली रेस्पायर करना, ठीक है। एक्सक्रीशन अकर करता है थ्रू स्पेशलाइज्ड सेल्स जिसको हम फ्लेम सेल्स कहते हैं और सेलेनोसाइट्स कहते हैं। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट और नीट में बार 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 इसके ऊपर सवाल आए हैं। बॉडी के अंदर इनके प्रेजेंट होते हैं flame cells which are specialised cells, जिनको हम सोलेनोसाइट्स भी कहते हैं, और वो एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं। साथ ही साथ ऑस्मोरेगुलेशन, यानी कि बॉडी के अंदर जो आ, कह सकते हैं कंसंट्रेशन है, सॉल्ट वाटर बैलेंस वगैरह जो है वो भी मेंटेन करके रखते हैं। और इनका भी एक्सक्रीटरी मैटर कौन सा होता है? अमोनिया ही होता है, ठीक है। तो अमोनोटेलिक ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है। नर्वस सिस्टम लैडर लाइक है, यानी कि सीढ़ियों की तरह है। कंसिस्ट करता है of nerve ring and longitudinal nerve cord. So आप देख सकते हैं लंबे लंबे सीढ़ियों की तरह स्ट्रक्चर दिख रहा है। यहाँ पे आप लोगों को नर्व रिंग दिख रही है एक, ठीक है। इंपॉर्टेंट नहीं है ये बात, बस आप लोगों को बस पता होना चाहिए कि एक नर्व रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनता है और लैडर लाइक नर्वस सिस्टम है। तो नर्व से यहाँ पे एज सच कुछ खास मतलब ब्रेन वगैरह कुछ भी नहीं है, ब्रेन डेवलपमेंट वगैरह यहाँ से देखा भी नहीं जाता। सिफेलाइजेशन वगैरह जो है थोड़ा सा एनिलिडा वाले लेवल पे स्टार्ट होता है, ब्रेन डेवलपमेंट वगैरह जो है वो वहाँ पे स्टार्ट होता है। ओके, बाइसेक्सुअल होते हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम कॉम्प्लेक्स है बट वेल डेवलप्ड है।
फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, development indirect through many larval stages. Some members के पास जैसे कि प्लेनेरिया हो गया, उनके पास रीजनरेशन की भी कैपेसिटी होती है, ठीक है। सो बहुत सारे, अ, कह सकते हैं तरीके हैं रिप्रोडक्शन करने के, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी है, फ्रेगमेंटेशन भी होता है, रीजनरेशन भी होता है, एंड डेवलपमेंट स्टेज में लार्वा भी देखने को मिलता है। ओके, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स हैं। अब इसके ऊपर भी क्वेश्चन आया हुआ है नीट में कि डगेशिया जो है वो किसका नाम होता है, तो प्लेनेरिया को हम डगेशिया कहते हैं। कॉमन नेम और साइंटिफिक नेम्स इस चैप्टर में बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो, ठीक है। सो प्लेनेरिया के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। Found in fresh water, nocturnal है, स्लो क्रीपिंग है, reproduction sexually as well as asexually, ठीक है। गुड पावर ऑफ रीजनरेशन यहाँ पे देखने को मिलती है। आगे फेसिकोला हैप्टिक, फेसियोला हैप्टिका, लिवर फ्लूक कहते हैं इसको। लाइफ हिस्ट्री में, लाइफ में इसके दो होस्ट इन्वॉल्व होते हैं, इसलिए इसको हम डाइजेनेटिक पैरासाइट कहते हैं। कुछ कुछ पैरासाइट्स होते हैं जो सिर्फ एक होस्ट में सर्वाइव नहीं करते बल्कि दो दो होस्ट की जरूरत पड़ती है, उसको हम डाइजेनेटिक पैरासाइट कहते हैं। कौन कौन सा है? शीप एंड गोट होते हैं प्राइमरी, सेकेंडरी कौन से होते हैं? स्नेल होता है, ठीक है। तो शीप और स्नेल या गोट और स्नेल इसके होस्ट हैं दो, जिसके अंदर इसकी लाइफ साइकिल कंप्लीट होती है। तो एक वो है बेसिकली डाइजेनेटिक पैरासाइट है। Taenia solium, pork tapeworm, flat होता है, व्हाइट कलर का है, रेमन लाइक है, हमारी गट के अंदर, इंटेस्टाइन के अंदर देखने को मिलता है। अटैच करता है इंटेस्टाइन से, किसकी हेल्प से? हुक्स की हेल्प से और सकर की हेल्प से। इसके भी दो होस्ट हैं, मैन एंड पिग, तो ये भी एक डाइजेनेटिक पैरासाइट है, ठीक है। और यहाँ पे दे रखा है स्कियोस्टोमा, इसको हम ब्लड फ्लूक कहते हैं। वेन्स में देखने को मिलता है of human bladder and intestine, damage करता है लिवर को, कॉज करता है इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर, स्कियोस्टोमियासिस और बिलहार्जा डिसीज, मतलब स्कियोस्टोमियासिस कह सकते हो आप। ब्लड फ्लूक का नाम ही स्कियोस्टोमा है, तो वैसे याद रहेगा, ठीक है। कहाँ कहाँ पे देखने को मिलता है? Veins of human bladder and intestine. तो ये सारे के सारे हमारे प्लेटीहेलमिन्थीस के टाइप्स थे और ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। आ, अब इनवर्टिब्रेट्स में हमारे फाइलम बच गए हैं एस्केलमेंथी, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा और उसके बाद एकाइनोडर्मेटा एंड मोलस्का। हम लोगों ने अभी फाइलम्स कर लिए हैं, जो मेजर फाइलम्स थे हमारे यहाँ पे कवर हो चुके हैं। अब हम लोगों को इस पार्ट को यहाँ पे एंड कर देते हैं। एक पार्ट में और इनवर्टिब्रेट्स मैं करवा दूंगा। सो हमारा एक पार्ट इंट्रोडक्शन का हो गया, दो पार्ट्स में इनवर्टिब्रेट्स खत्म हो जाएगा एंड एक पार्ट और जो होगा हमारा उसके अंदर मैं वर्टिब्रेट्स फिनिश कर दूंगा, ठीक है। सो उम्मीद है कि यहाँ तक जो भी बातें हम लोगों ने पढ़ी है, समझी है, आप लोगों को दिमाग में गया होगा। कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो, आप मुझे बता देना। बहुत सारे बच्चे थोड़े से गुस्सा हो रहे थे कि बहुत टाइम लगा दिया लेक्चर देने में एंड ऑल। सो <clears throat> ऐसा नहीं है, थोड़ा सा नहीं बन पा रहा था मतलब टाइम, लेकिन अब रेगुलरली क्या कहते हैं मैं आपको हर एक वीक में लेक्चर्स भेजते रहूँगा और टाइम से सिलेबस हमारा फिनिश हो जाएगा। ओके, सो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye and thank you so much.